हेलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Gulab Guru computer smart class में। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि हम लोग ms word बिल्कुल शुरू से सीख रहे हैं और ये तीसरा पार्ट है, यानी तीसरा वीडियो है ms word के ऊपर। इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है इंसर्ट टैब के बारे में पूरा कंप्लीट सीखेंगे। आप सभी को बता दूं कि ms word के ऊपर पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है और अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी प्लेलिस्ट मैंने बना दी है और उसका लिंक दिया है। आप डायरेक्ट क्लिक करके ms word की पूरी प्लेलिस्ट को स्टेप बाय स्टेप देख सकते हैं। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि समझ लीजिए जो लोग आज का वीडियो पूरा कंप्लीट देख लेते हैं वो ms word को चालीस परसेंट सिर्फ इसी वीडियो के ज़रिए सीख जाएंगे। ms word में insert tab ms word की पूरी जान है। अगर आप जो है ms word का इंसर्ट टैब अच्छे से सीख जाते हैं तो आप इतना समझ लीजिए कि आप ms word का चालीस परसेंट ms word सीख चुके हैं। दोस्तों इस वीडियो को बनाने में मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है। ms word के इंसर्ट टैब के एक एक बटन को पूरा खोल कर मैंने आप सभी को समझाया है ताकि सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ आ जाए। बस ये दो घंटे अगर आप इस वीडियो को दे देते हो तो मेरा विश्वास करिए आप इंसर्ट टैब के एक एक बटन की पूरी कंप्लीट जानकारी एकदम डिटेल में सीख जाओगे। तो चलिए ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, सबसे पहले करते हैं वीडियो को शुरू। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो को आप एक लाइक करिए। एक लाइक से मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट होता हूं और आप सभी के लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाता हूं। और अगर आप चाहें तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं, उनका भी फ़ायदा हो सकता है। और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देखिएगा और पूरा ज़रूर देखिएगा। एक एक बटन की जानकारी मैंने पूरी कंप्लीट बताई है और उसको प्रैक्टिकली करके भी दिखाया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ms word को जो है चालू करते हैं। विंडोज़ के साथ आर बटन दबाते हैं, ये रन कमांड खुलती है। इसमें हमको टाइप करना होता है विन वर्ड। विन वर्ड type करने के बाद इसको ओके करिए, ये ms word खुल जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज की वीडियो के अंदर हम लोग जो है इंसर्ट टैब के बारे में पूरी ये जो जितने भी बटन दिए गए हैं इसकी एक एक करके पूरी प्रैक्टिकल जानकारी सीखेंगे, कैसे आप इसको अप्लाई करोगे। साथ में मैं आपको बताऊंगा जब आप कोई टेबल इंसर्ट करोगे तो देखोगे अलग से दो टैब ओपन होते हैं, डिज़ाइन और लेआउट। इन दोनों के भी बारे में बात करेंगे। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि अगर आप जो है कोई शेप या पिक्चर जो है इंसर्ट करोगे, इस तरीके से बनाओगे तो एक अलग से जो है फॉर्मेट टैब ओपन हो जाता है, इसके बारे में भी बताऊंगा आप सभी को। और फिर मैं आप सभी को यहाँ देखिए पिक्चर अगर मैं कोई सेलेक्ट करता हूँ, पिक्चर सेलेक्ट करने के बाद भी देखिए एक फॉर्मेट टैब ओपन होता है, ये अलग फॉर्मेट टैब है और इस पर क्लिक करने के बाद देखोगे ये अलग फंक्शन आ रहे हैं।
तो यानी कि ये तीन टैब, इंसर्ट टैब का ये पूरा भाग, इसके बाद जो है पिक्चर सेलेक्ट करने के बाद जो ये फॉर्मेट टैब ओपन होता है, इन सभी के बारे में पूरी कंप्लीट जानकारी बस आपको इसी वीडियो के अंदर मिलेगी। इसीलिए मैंने आपको बोला था शुरू में ही कि अगर आप जो है इंसर्ट टैब के बारे में अच्छे से सीख जाते हो तो समझ लीजिए आप ms word का चालीस परसेंट हिस्सा जो है बस एक ही वीडियो से सीख जाओगे। तो सबसे पहले करते हैं इसको डिलीट, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट और डिलीट। ये सब कुछ डिलीट हो चुका है। अब हम लोग जो है इंसर्ट टैब के सबसे पहले वाले भाग यानी पेज वाले भाग के बारे में इन बटन्स का इस्तेमाल करना सीखते हैं। तो देखिए सबसे पहला ये जो कवर पेज दिया गया है, इस बटन का काम जो है हम पहले से बने बनाए पेज के कवर को इंसर्ट करा सकते हैं। देखिए अक्सर आपने देखा होगा कि जब हम लोग कोई बुक लेते हैं तो उस पर एक कवर चढ़ा होता है, यानी उस बुक में क्या क्या दिया गया है उसका मेन मेन चीज़ उस पर लिखा होता है कि इस बुक की कौन सी बुक है। जैसे आप अगर गणित की बुक लेते हो तो आप देखोगे उसके कवर पे ही गणित, अंक गणित, बीज गणित लिखा होता है, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप ms word में कोई ई बुक तैयार कर रहे हो या फिर कोई ऐसा डॉक्यूमेंट तैयार कर रहे हो, अपनी नोटबुक ही तैयार कर रहे हो और आप उसका कवर तैयार करना चाहते हो तो आप जो है खुद से तो यहाँ पर तैयार ही कर सकते हो, जो कि हम आगे आने वाली वीडियो में सीखेंगे। लेकिन ms word हमें ये सुविधा देता है कि पहले से कुछ बने बनाए पेज के कवर को यहाँ पर दिए गए होते हैं, जिन्हें आप डायरेक्ट यहाँ से इस्तेमाल कर सकते हो और इसमें अपनी इच्छा अनुसार कोई चेंज भी कर सकते हो। जैसे मैं कि मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद देखोगे जो हमने इस पर क्लिक किया था ये वाला पेज का कवर वो ऐड हो चुका है। इसको मैं यहाँ से थोड़ा सा करता हूँ जूम आउट और ये देखिए कुछ इस तरीके से आ जाएगा हमारा पेज का कवर। थोड़ा सा और करते हैं, अभी देख सकते हो यहाँ पर हमने जो इंसर्ट कराया था पेज का कवर वो आ चुका है। आप जो है इसमें ये इस पर क्लिक करके इसको चेंज कर सकते हो, इस पर क्लिक करके इसको चेंज कर सकते हो, इसको भी कर सकते हो, इसको भी कर सकते हो और इस बटन पे क्लिक करके ये फॉर्मेट टैब जो ओपन हो जाए इसकी फॉर्मेटिंग भी कर सकते हो, कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हो, देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। यानी कि कुल मिलाकर आप ये बात कर सकते हो कि जो भी आप पेज को इंसर्ट कराओगे उन सभी पेज कवर में जो है आप अपनी इच्छा अनुसार चेंजेस ला सकते हो, यानी चेंज कर सकते हो, ठीक है। ये तो रही डिफ़ॉल्ट जो हमें M S Word page cover देता है उनको इस्तेमाल करने की बात। इसी के नीचे आप देखोगे एक बटन है रिमूव करंट कवर पेज, यानी जो भी आपने कवर पेज को इस्तेमाल किया है अगर वो आपको पसंद नहीं है और आप उसे जो है रिमूव करना चाहते हो यानी हटाना चाहते हो तो इस कंडीशन में ये बटन काम करेगा। बस आपको यहाँ पर आना है और यहाँ पर इस बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस बटन पे क्लिक करोगे तो देखोगे आपके जो कवर पेज था वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा। देखिए अगला जो इसमें ये बटन दिया गया है save selection to cover page gallery, इसका इस्तेमाल करके आपने अगर अपने से जो है कोई पेज का कवर बनाया है और आप जो है उसे फ्यूचर में भी इस्तेमाल करना चाहते हो तो आप जो है अपनी गैलरी में यहाँ पर जो है उसे ऐड कर सकते हो। यहाँ पर वो ऐड हो जाएगा, ठीक है। कैसे ऐड करना है पहले तो आपको वो डिज़ाइन बना लेना है इस पर। जैसे कि मैं यहाँ पर एग्जांपल के लिए आपको एक फ़ोटो ला करके दिखा देता हूँ ताकि आपको चीज़ें अच्छे से समझ आ जाए। यहाँ पर जो है आपको वो डिज़ाइन बना लेना है। मान लीजिए मैंने इसी को ही बना लिया है, आपको सिर्फ समझना है, ठीक है। समझ इसको बनाने के बाद अगर आप बाहर क्लिक कर दोगे और यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर क्लिक करोगे, देखो कि हाईलाइट नहीं है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करना है। इसके बाद पेज कवर पे जाना है। अभी आप देखोगे यहाँ पर save selection to cover page gallery का ऑप्शन आ गया है। इस पर आपको जो है क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है नाम देना है। यहाँ पर जो भी आप नाम देना चाहते हो यहाँ पर नाम दे दीजिए और यहाँ पर कुछ और छेड़खानी नहीं करनी है, बस आपको ओके बटन पर क्लिक कर देना है। जब आप ओके बटन पर क्लिक कर दोगे तो फिर दोबारा से आकर के नीचे की साइड में स्क्रॉल करके देखोगे तो यहाँ पर देखिए गुलाब नाम से ये जो है हमारा कवर पेज सेव हो चुका है। तो यहाँ से हमने जो है तीनों बटन का इस्तेमाल करना सीख लिया है। उम्मीद करूँगा आपको ये अच्छे से समझ भी आ गया होगा। अब बात करते हैं ब्लैंक पेज के बारे में, ठीक है। तो इस बटन पर क्लिक करके आप अपने डॉक्यूमेंट में एक ब्लैंक पेज को जो है ऐड कर सकते हो, ठीक है। ब्लैंक पेज को कैसे ऐड करना है इसको समझाने के लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा एक टेक्स्ट को कॉपी किया हूँ, थोड़ा सा यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ ताकि चीज़ें आपको अच्छे से समझ आए। जैसे कि देखिए ये मेरा पेज है और यहाँ पर मैंने कुछ डॉक्यूमेंट बना लिया है। इसके बाद मुझे एक और पेज की ज़रूरत है, सादे पेज की ज़रूरत है, ब्लैंक पेज की ज़रूरत है और मुझे इंसर्ट कराना है। तो इंसर्ट कराने के लिए आप दे, देखिए इंसर्ट वाले टैब पे जा करके ब्लैंक पेज पे क्लिक कर दोगे तो बिल्कुल साफ पेज, मतलब सादा पेज यहाँ पर जो है इंसर्ट हो जाएगा। अगर आप जो है दोबारा से क्लिक करोगे तो देखोगे नीचे की साइड में भी इंसर्ट हो रहा है, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ तब आपको अच्छे समझ में आएगा। तीन पेज इंसर्ट हो गया है, फिर से ब्लैंक पेज, चार ब्लैंक पेज, जितना मर्जी उतना पेज ब्लैंक पेज लेना चाहो आप यहाँ से आसानी से ले सकते हो, ठीक है। देखिए इतने सारे पेजेस हमने ले लिए हैं। तो यहाँ से मैं करता हूँ कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट और डिलीट बटन से डिलीट, ठीक है। सब के सब डिलीट हो चुके हैं। इसको थोड़ा सा करते हैं बड़ा। अब देखिए पेज ब्रेक की बात आई ना, तो इसको जो है हम लोग अपने पेज में ब्रेक करने के लिए करते हैं। जहाँ पर आपका जो है ये कर्सर होगा वहीं से आपका पेज जो है ब्रेक हो जाएगा। मैं यहाँ पर जो है कुछ टेक्स्ट को कॉपी किया हूँ, उसको पेस्ट कर लेता हूँ। देखिए मुझे लगता है कि मेरे इस पेज में जो है इतना ही मैटर रहना चाहिए। अब मैं अलग पेज से कोई मैटर लिखना स्टार्ट करूँ तो यहाँ पर जो है हम यहीं से पेज को जो है ब्रेक कर देंगे, ठीक है। मैं यहाँ से पेज को ब्रेक कर दूंगा, देखिए अलग पेज आ गया है। अब आप कहोगे ये तो हम ब्लैंक पेज से भी कर सकते थे। जी हाँ, बिल्कुल भी कर सकते हो, लेकिन तब जो है ब्रेक पेज लाने का क्या मतलब है? ब्रेक पेज लाने का ये मतलब है कि आप अपने डॉक्यूमेंट को बीच से ही जो है दूसरे पेज पे ला सकते हो। कैसे लाना है, मैं इसको करता हूँ कंट्रोल जेड। यहाँ पर देखिए यू है ना, यू से मैं चाहता हूँ कि नीचे वाला मैटर जो है ब्रेक हो जाए, ये अगले पेज पे चला जाए और ये अगले, जहाँ पर रहोगे आप वहीं से पेज जो है ब्रेक हो जाएगा। देखिए यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, देखो यू वाला मैटर जो है अगले पेज पर आ गया है और ये वाला जो है मैटर अगले पेज पर आ गया है। तो अब जो है आपको पूरा समझ में आ गया होगा कि ब्लैंक पेज और ब्रेक पेज का मतलब क्या है, ठीक है। ब्रेक पेज का मतलब जो है जहाँ पर आपकी करंट पोजीशन रहेगी, जहाँ पर आपका ये जो कर्सर टिमटिमाएगा वहीं से पेज जो है ब्रेक हो जाएगा।
ये हमारा पेज वाला जो है एक सेक्शन कंप्लीट हो गया है। अब बात करते हैं टेबल वाले सेक्शन के बारे में। तो इस बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने डॉक्यूमेंट में टेबल को इंसर्ट करा सकते हो कुछ इस तरीके से। अभी देखिए आपके डॉक्यूमेंट मतलब अपने पेज पर देखिए यहाँ पर जो है टेबल इंसर्ट हो रही है। टेबल को इंसर्ट कराने का एक तरीका है, उसको आप समझ लीजिए। जब आप अपना माउस यहाँ पर लेके जाओगे तो जिस पर क्लिक रहेगा आपका माउस सिर्फ उतना ही रो बनेगी। थोड़ा सा नीचे लेने के बाद देखिए दो रो दो टेबल आ गया है, क्योंकि दो ऊपर से भी हमने सिलेक्शन बना लिया है, दो नीचे से भी। अगर मैं सिर्फ इधर की साइड में जाता हूँ तो देखोगे सिर्फ कॉलम बन रहे हैं। वहीं अगर मैं नीचे की साइड में जाता हूँ तो सिर्फ रो बन रही है। वहीं अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ बीच से बिल्कुल, तो देखोगे रो और कॉलम दोनों बन रहे हैं, क्योंकि हम बिल्कुल बीचों बीच जा रहे हैं। और इधर से इधर भी सिलेक्शन बन चुका है, इधर से इधर भी सिलेक्शन बन रहा है, इसकी वजह से जो है दोनों बराबर आ रहा है। तो रे टेबल और रो को इंसर्ट करने का तरीका आपको ज़रूर पता होना चाहिए कि कैसे हमको जो है रो बढ़ानी है, कैसे जो है कॉलम बढ़ाने हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग जो है इस पर क्लिक कर लेंगे तो इतना हमारा इंसर्ट हो जाएगा। इस पर क्लिक करिए, देखिए इंसर्ट हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ आपको समझने वाली बात है, अभी हम जो इसके बारे में बात करेंगे। कंट्रोल जेड से जेड करते हैं, अंडो। यहाँ पर देखिए आ, कुछ लिमिटेड कॉलम दिए गए हैं, बस इतने ही कॉलम दिए गए हैं। और रो की बात करें तो बस इतने ही रो दिए गए हैं जितना आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। बस इसमें पहले से इनबिल्ड यानी पहले से बने बनाए बस इतने ही कॉलम दिए गए हैं, इतने ही रो दिए गए हैं। लेकिन ये तो ज़रूरी नहीं है कि जब आप कोई डॉक्यूमेंट बनाओगे तो जितने इसमें रो दिए गए हैं उतने ही रो की आपको ज़रूरत पड़ेगी। रो की ज़्यादा ज़रूरत पड़ सकती है, बहुत कम दिए गए हैं यहाँ पर, और कॉलम की भी ज़्यादा ज़रूरत पड़ सकती है, ठीक है। तो कैसे करोगे, कम की ज़रूरत होगी आपको इससे, तो आप इससे यहाँ से तो कम तो कर लोगे कि इतने की ज़रूरत है भैया, इतना ही हमको चाहिए तो इतना हम तो कर लेंगे। लेकिन अगर इससे ज़्यादा की ज़रूरत पड़ी तो क्या करोगे, तब जो है हमारा काम करता है इंसर्ट टेबल। ये देखिए नीचे एक बटन है इंसर्ट टेबल का, ठीक है। अगर आपको इतने में से ही काम चल जाता है तो बस आप इस पर क्लिक करिए, आप देखोगे कि वो आपका जो है डॉक्यूमेंट में बन करके आ जाएगा। लेकिन इससे ज़्यादा की ज़रूरत पड़ी तो उसको क्या करना होगा, इस कंडीशन में आपका काम करेगा इंसर्ट टेबल। आप इस पर क्लिक करिए, कुछ इस तरीके से एक बॉक्स आएगा। यहाँ पर जो है आपको नंबर ऑफ़ कॉलम में जितने कॉलम आपको चाहिए उसकी संख्या टाइप करनी होती है, नंबर ऑफ़ रो में जितनी रो चाहिए उसकी संख्या टाइप करनी होती है। जैसे नंबर ऑफ़ कॉलम में मैं यहाँ पर जो है ट्वेंटी कॉलम चाहता हूँ, कितने, ट्वेंटी, बीस, और रो में मैं जो है चालीस रो चाहता हूँ। जितना भी आपको चाहिए वो टाइप करिए। देखिए इतना करने के बाद आपको जो है ओके बटन पे क्लिक कर देना है। जब आप ओके बटन पे क्लिक करोगे तो देखोगे जितने भी आपने कॉलम टाइप किए थे उतने कॉलम बन करके आ चुके हैं, और जितनी रो टाइप की थी आपने उतनी रो टाइप रो यहाँ पर जो है बन करके आ चुकी है, ठीक है। यहाँ पर जब आप टेबल पे क्लिक करके यहाँ पर इंसर्ट टेबल पे क्लिक करते हो तो देखोगे जब आप इंसर्ट टेबल में कॉलम की रो की संख्या डालते हो तो नीचे भी और तीन बटन दिए गए होते हैं। आखिर इनका क्या काम है, चलिए इनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। नंबर ऑफ़ कॉलम में जितने कॉलम चाहिए वो डाल दीजिए, नंबर ऑफ़ रो में जितनी रो चाहिए वो आपको यहाँ पर डाल देना है।
इसके बाद देखिए फिक्स्ड कॉलम विड्थ, यानी अगर आप जो है कॉलम की विड्थ जो है फिक्स्ड करना चाहते हैं कि भैया एक सेंटीमीटर की ही कॉलम की विड्थ रहे तो आपको एक टाइप कर देना है। अगर आप दो चाहते हो, पाँच चाहते हो, दस चाहते हो, जितना सेंटीमीटर चाहते हो उतना आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। और पहला वाला मैं आपको बता रहा हूँ, फिर इसके बाद ये वाले भी बताऊँगा आपको। तो वन मैंने टाइप कर दिया है, पाँच कॉलम आएंगे और पच्चीस रो आएंगी, जिसमें कॉलम की जो विड्थ है वो एक सेंटीमीटर की होगी। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखोगे यहाँ पर जो है एक सेंटीमीटर की ये जो कॉलम की विड्थ है वो सभी की है, क्योंकि यहाँ पर पेज जो है खाली छूटा है। अगर मैं ये टाइप नहीं करता, ठीक है, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ एग्जाम्पल के लिए, ये मैं यहाँ पर ऑटो कर देता हूँ और यहाँ पर जो है मैं पच्चीस दोबारा से कर देता हूँ, सारी चीज़ें बिल्कुल सेम रहेंगी। ओके कर दूँगा, देखोगे ये टेबल का साइज़ जो है, ये जो हमारा कॉलम का साइज़ है वो बढ़ गया, यहाँ तक आ गया। पहले कहाँ तक था, यहीं तक था। तो इससे जो है आपको आइडिया मिल गया होगा कि ये जो इंसर्ट टेबल में ये जो हमारा ये पहला वाला बटन है फिक्स्ड कॉलम विड्थ का, इससे जो है हम अपने कॉलम की विड्थ को जो है सेट कर सकते हैं कितना सेंटीमीटर का चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, auto fit to content. Auto fit to content पे अगर आप क्लिक कर देते हो तो पांच कॉलम चाहिए आपको, रो कितनी चाहिए पच्चीस ही मान लेते हैं, पांच कॉलम पच्चीस रो। अगर आप ओके कर दोगे तो आपको देखोगे कि आपका जो है पांच कॉलम भी आए हैं और पच्चीस रो भी आई है, लेकिन बिल्कुल छोटे छोटे आ गए। इसका फ़ायदा क्या है कि इसमें जब आप कुछ भी कंटेंट अपना टाइप करोगे ना, वो आपके कंटेंट के हिसाब से जो है ऑटो फिट हो जाएगी आपकी टेबल। कुछ भी टाइप करो किसी भी टेबल में जा करके तो आप देखोगे कि वो आप जो है ऑटो फिट हो जा रही है। कुछ भी टाइप करोगे आप इसके अंदर तो उसके अनुसार जो है आपकी टेबल ऑटो फिट हो जाएगी। तो यहाँ से आपको ऑटो फिट टू कंटेंट वाला जो टेबल में ऑप्शन दिया था उसका भी मतलब समझ में आ गया होगा। इसको करते हैं कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट और डिलीट। यहाँ पर देखिए फिर से हम इस पर चलते हैं और यहाँ पर जो है हमने ऑटो फिट टू कंटेंट और फिक्स्ड ये वाले दोनों हमने सीख लिया है। नीचे हमको मिल रहा है ऑटो फिट टू विंडो। अगर आप इस पर क्लिक कर दोगे तो जो आपकी टेबल बन के आएगी वो आपके ये जो रूलर दिया है वो जो मार्जिन छोड़ करके बीच में पूरा सेट होकर के आएगी। कैसे, देखिए मैंने इस पर क्लिक कर दिया है और मैं इसमें बीस रो दे देता हूँ या पच्चीस रो ही दे देते हैं। कॉलम जो है यहाँ पर हम लोग इस बार जो है सिक्स कर देते हैं। इतना करने के बाद हम लोग ऑटो फिट विंडो पर क्लिक करेंगे तो इस पर जब मैं क्लिक करूँगा तो देखोगे इतना दूर हमारा रूलर जहाँ पर है उसी के सीध में बिल्कुल हमारी टेबल बन करके आई है और छः कॉलम है और पच्चीस रो यहाँ पर आ चुकी हैं और पूरा हमारा ये जो मार्जिन है वो पूरा छूटा हुआ है बाहर की साइड में। यही नहीं है, अगर आप जो है फिर से जो है इंसर्ट टेबल पे जाते हो और यहाँ पर ऑटो फिट टू विंडो कर देते हो और इस बार हमको जो है सिर्फ दो ही कॉलम चाहिए। कितना, सिर्फ दो कॉलम चाहिए और रो की संख्या हम जो है ट्वेंटी कर लेते हैं। और मैं जैसे ही इसे ओके करता हूँ तो देखोगे सिर्फ दो ही कॉलम आए हैं, लेकिन हमारा जो है वो पूरे पूरे विंडो के साइड में है, यानी कि पूरा पूरा जितना ये हमारा रूलर है जो हमारा मार्जिन ये एरिया छूटा उसको छोड़ करके दो ही कॉलम पूरा सेट हो चुका है इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये आइडिया लग गया होगा इन तीनों बटन्स के बारे में जो मैंने आपको बताया है।
फिक्स्ड कॉलम करना, ऑटो फिट कंटेंट और ऑटो फिट विंडो, ये तीनों आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए टेबल वाले में ही आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ड्रा टेबल का, तो इस पर क्लिक करके आप जो है खुद से टेबल को ड्रा कर सकते हो, मीन्स बना सकते हो। जैसे देखिए जब आप उस पर क्लिक करोगे तो आपका जो माउस पॉइंटर है वो पेंसिल की तरह बन जाएगा। आपको जहाँ पर भी टेबल बनानी है आप इस तरीके से क्लिक करिए। अगर इसमें जो है रो चाहिए तो बीच से क्लिक करिए, इस तरीके से रो बन जाएगी। अगर इसमें जो है कॉलम चाहिए तो आप इस तरीके से कॉलम को जो है अपनी इच्छा अनुसार इंसर्ट करा सकते हो। अगर यहाँ से बीच में से आपको यहीं से रो चाहिए तो आप यहाँ से रो बना लीजिए। तो कुल मिला जुला करके जो ड्रा टेबल है उस बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने डॉक्यूमेंट में मैनुअली खुद से जो है टेबल को ड्रा कर सकते हो। इसी में एक और बटन आता है एक्सेल स्प्रेडशीट। अगर आपको जो है अपने ms word में एक्सेल की स्प्रेडशीट वाली टेबल चाहिए, यानी एक्सेल में आप काम करो वो डायरेक्ट यहाँ पर ms word में आ जाए, तो आप इस बटन का इस्तेमाल कर सकते हो। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो एक्सेल की स्प्रेडशीट कुछ इस तरीके से आ जाएगी। आप जो है इसमें कुछ भी एडिट वगैरह कर सकते हो। एडिट करने के बाद आप जो है इसमें टेबल में जो भी इसमें कार काम करोगे देखोगे ये सारे के सारे फंक्शन जो है एक्सेल वाले स्टार्ट हो चुके हैं। इंसर्ट, डिलीट, फॉर्मेट, ये सब के सब जो है कैलकुलेशन करना, नॉर्मल, ये सब चीज़ें जो है एक्सेल में पाई जाती हैं। तो देखिए फार्मूला भी है, डाटा भी है, ये सब देखोगे तो एक्सेल में ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। यानी हम जो है एक्सेल का फंक्शन, सभी फंक्शन का इस्तेमाल ms word में अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हम इस बटन का इस्तेमाल करके जो है डायरेक्ट यहाँ पर जो कुछ भी हमको यहाँ पर टाइपिंग करना है, जो कुछ भी हम डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं, प्लस माइनस जोड़ घटाना, जो कुछ भी करना चाहते हैं, वो सब कुछ करने के बाद हमको जो है बस बाहर क्लिक कर देना है। बाहर क्लिक करने के बाद देखोगे हमारे एक्सेल की जो स्प्रेडशीट की टेबल है वो यहाँ पर जो है इंसर्ट हो चुकी है। ठीक है, उम्मीद करूँगा ये भी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। कंट्रोल जेड से करते हैं, इसको हटा देते हैं। नीचे की साइड में देखोगे क्विक टेबल का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ से पहले से बने बनाए आपको जो है टेबल बहुत सारे मिल जाते हैं। यहाँ से आप डायरेक्ट उन पर क्लिक करके कोई भी टेबल को इंसर्ट करा के उसे इस्तेमाल कर सकते हो, उसमें चेंज भी कर सकते हो। जैसे मैं इसे लेकर आया, मैं इसमें जो भी चेंज करना चाहूँ आराम से इसमें क्लिक करके, क्लिकेबल है, सब चीज़ें चेंज हो जाएंगी। इसकी विड्थ और हाइट बढ़ानी है तो आप यहाँ पर लेकर आओगे, माउस आपका जो माउस पॉइंटर कुछ इस तरीके से बन जाएगा। आप यहाँ पर जो ला करके इसका विड्थ भी कम ज़्यादा कर सकते हो, ये चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो पहले से बनी बनाई कुछ क्विक टेबल हमारे ms word में होती हैं जिनको हम डायरेक्ट यहाँ से इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आप जो है अपने द्वारा बनाई गई टेबल को इसके अंदर इंसर्ट कराना चाहते हो तो वो भी आप काम कर सकते हो, इसके अंदर सेव भी कर सकते हो। देखिए नीचे की साइड में ये जो save selection to quick table gallery, इस बटन पर क्लिक करके आप जो है कोई भी टेबल बनाए हो उसके अंदर जो है इंसर्ट करा सकते हो। तो यहाँ से जो है हमने टेबल वाले में ये जो नीचे की साइड में फंक्शन है इनको इस्तेमाल करना सीख लिया है। लेकिन अभी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे मैं इसको इस तरीके से कुछ टेबल बना लेता हूँ।
टेबल बनाने के बाद आप देखोगे जब ये टेबल बन रहा है तभी जो है ये सारे फंक्शन ओपन हो रहे हैं, देख सकते हो। जब मैं बाहर क्लिक कर देता हूँ देखिए ये सारे फंक्शन गायब हो चुके हैं, लेकिन मैं जैसे ही टेबल के अंदर क्लिक करता हूँ तो ये डिज़ाइन और लेआउट टैब ओपन हो चुके हैं। तो यहाँ से आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि जब हम कोई टेबल बनाएंगे तो ही डिज़ाइन और लेआउट टैब ओपन होते हैं, और ये डिज़ाइन और लेआउट टैब सिर्फ और सिर्फ टेबल में ही काम करते हैं, बाहर कहीं दूसरी जगह पर काम नहीं करते हैं। और आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो टेबल तो इंसर्ट कराते हैं लेकिन इसको डिलीट नहीं कर पाते हैं। जैसे टेबल में कुछ लिख लेते हैं इस तरीके से, कहीं पर भी उन्होंने कुछ लिख लिया, अब जो है इसको डिलीट करते हैं डिलीट बटन से तो वो डिलीट नहीं होता है। देखिए जब आप इसको इस तरीके से सेलेक्ट करोगे, माउस का लेफ्ट बटन दबा के सेलेक्ट करोगे, इसके बाद डिलीट बटन दबाओगे तो सिर्फ इसके अंदर जो कंटेंट है वही डिलीट हुआ है, टेबल नहीं डिलीट हुई है, ठीक है। तो टेबल को डिलीट करने के लिए ये जो देखिए यहाँ पर एक बटन दिखाई दे रहा होगा आपको, प्लस जैसा माउस का बन जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है, पूरी टेबल सेलेक्ट हो जाएगी। और टेबल कहीं पर भी आपने बनाई है, कोई भी छोटी मोटी या बड़ी टेबल बनाई है, अगर आप सभी को डिलीट करना चाहते हैं पूरी टेबल को एक साथ, तो शिफ्ट के साथ जो है डिलीट बटन दबाइए तो देखोगे डिलीट आपकी टेबल जो है डिलीट हो जाएगी, ठीक है। शिफ्ट के साथ डिलीट बटन दबाओगे तो ही जो है टेबल डिलीट होती है। यहाँ से आपको टेबल को डिलीट करने का भी आइडिया लग गया होगा और आपको पता भी चल गया होगा। देखिए दोस्तों टेबल बनाना तो मैंने आपको बता ही दिया है कि कैसे टेबल बनाना है। टेबल बनाने के बाद इसमें आप जो भी अपना डाटा टाइप करना चाहते हैं उसे टाइप कर लीजिए। देखिए टेबल बनाने के बाद यहाँ पर डिज़ाइन टैब और लेआउट टैब जो है ये भी ओपन होता है। चलिए हम जो है इनके बारे में बात करते हैं कि आखिर इनका क्या काम है। तो यहाँ पर मैंने जो है पहले से ही जो है यहाँ पर टेबल बना के रखी है और इसमें जो है कंटेंट भी टाइप कर दिया है। तो देखिए हमारी जो है टेबल बन चुकी है और मैं जो है बाहर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर जो डिज़ाइन और लेआउट टैब था वो नहीं दिख रहा है। जब भी हम टेबल में क्लिक करेंगे तभी ये जो है डिज़ाइन और लेआउट टैब ओपन होगा। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डिज़ाइन टैब के बारे में। तो डिज़ाइन से आपको समझ आना चाहिए कि अगर आपको अपने टेबल में डिज़ाइन संबंधित काम करना है, कोई डिज़ाइन बदलनी है, कोई डिज़ाइन अप्लाई करनी है, इधर उधर चेंजेस वगैरह ना करना है डिज़ाइन से संबंधित, तो आपको वो सारा काम डिज़ाइन वाले टैब में मिलेगा। जैसे कि मैं जो है इस पर क्लिक करता हूँ, इस पर क्लिक करने के बाद इसको सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर इस वाले बटन में, टेबल स्टाइल वाले बटन में आप देख सकते हो भाग में, यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे जो है आपको टेबल के स्टाइल मिल जाते हैं। आप यहाँ से जो भी स्टाइल पसंद करोगे वो स्टाइल में आपका टेबल जो है हो जाएगा। देखिए हमने जो है ये स्टाइल पसंद कर लिया है और हमारा देखिए टेबल कुल इस तरीके से एकदम प्रोफेशनल डिज़ाइन में बन चुका है, ठीक है। अभी आप देख सकते हो। अगर आप टेबल के अंदर क्लिक करोगे तो यहाँ से आप कोई दूसरा भी चेंज कर सकते हो। देखिए कुछ इस पर बारी बारी से आप ले जा करके अपने टेबल का जो एक से बढ़कर एक डिज़ाइन को कन्वर्ट कर सकते हो, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर भी लगता है। तो यहाँ से जो है आपको टेबल स्टाइल में से कोई भी एक टेबल का स्टाइल ले लेना है। जैसे कि मैं इसी को ही ले लेता हूँ जो हमने ये वाला सेलेक्ट किया था, यही हमारे लिए बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसके बाद हमने ये वाला फंक्शन तो समझ लिया है। यहाँ पर आप क्लिक करके काफ़ी सारे जो है यहाँ पर ये दिए गए हैं, इन सभी को जो है आप कोई भी उसमें से चूज कर लीजिए।
और इसी के साइड में ये देखिए टेबल स्टाइल ऑप्शन का ऑप्शन है, यहाँ से आप स्टाइल को चेंज कर सकते हो। जैसे कि देखिए हेडर रो का ऑप्शन है, इस पर टिक है, अगर मैं इसको अनटिक कर देता हूँ तो हेडर वाली जो रो थी हमारा वहाँ से स्टाइल हट चुका है। अभी देखिए मैं इस पर लाता हूँ, देखिए हेडर रो पे स्टाइल आ चुका है, अभी देखिए हट चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर जो जितने भी ऑप्शन दिए गए ना, ये जो टिक हैं, देखिए बंडल रो पे क्लिक करेंगे तो जो हमारे रो में जो थोड़े बहुत स्टाइल दिख रहे थे, अभी देखिए इस बंडल रो पे क्लिक करेंगे तो जो अलग रो बन के आ रही थी वो जो है इसको अनचेक करने पे वो हट जा रही है। इसी तरीके से अगर आप बंडल कॉलम क्लिक करोगे तो एक एक कॉलम जो है आपका अलग अलग स्टाइल में बन करके आएगा, देखिए कुछ इस तरीके से। और दोस्तों ये जो कलर बन के आ रहे हैं ना, वो आपकी ये जो टेबल का स्टाइल है इस पर भी डिपेंड करते हैं। जो आप स्टाइल सेलेक्ट करोगे उसी के रूप में जो है ये कन्वर्ट होकर के आएंगे। जैसे मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, देखिए अभी कुछ इस तरीके से बन करके आ रहा है, और इसमें देखिए कुछ इस तरीके से आ रहा था। तो यहाँ पर ये जो देखिए इसको मैं अनचेक कर देता हूँ तो ये हट जाएगा। इसी तरीके से देखिए फर्स्ट कॉलम ये जो दिया है ना, ये देखिए फर्स्ट कॉलम, तो फर्स्ट कॉलम जो है इस तरीके से ये जो डिजाइन में है, अगर मैं इसको अनटिक कर देता हूँ तो देखिए यहाँ से वो जो सारे के सारे कलर हैं वो हट चुके हैं। तो ये टेबल आप टेबल स्टाइल ऑप्शन में से आप जो है इनमें क्लिक करके बारी बारी से देख सकते हो कि आपको कौन सा यहाँ से जो है ऑप्शन पसंद आ रहा है, आप उसमें ऐड कर सकते हो। जैसे देखिए लास्ट कॉलम मैंने ऐड किया, तो लास्ट कॉलम ऐड करने के बाद देखिए लास्ट कॉलम जो है हमारा कुछ इस तरीके से डिजाइन हो गया है, इसको मैं हटा देता हूँ। इसी तरीके से जो है मैं टोटल रो को कर देता हूँ यहाँ पर, तो टोटल रो जो नीचे वाली है वो जो है यहाँ पर स्टाइलिश हो जाएगी। इसके बाद जो है मैं इसको अनचेक कर देता हूँ। बंडल कॉलम को अगर मैं कर देता हूँ तो देखिए ये कॉलम ये कॉलम एक छोड़ करके दूसरा कॉलम जो है स्टाइलिश बन चुका है। ठीक है, इसको जो है हटा देते हैं। तो ये लास्ट कॉलम ये सब आपने समझ लिया है, बंडल रो ये बंडल रो आपने समझ ही लिया है इसको। ठीक है, बंडल रो, तो इन बटन का आप जो है क्लिक करके बारी बारी से चेक कर लीजिए कैसा स्टाइल आपको पसंद है, यहाँ से आप अपने स्टाइल को कस्टमाइज कर सकते हो। ठीक है, अभी जो है इस वाले ऑप्शन में इधर ये जो है ये बहुत ही काम के बटन है, इनको आपको ज़रूर ध्यान देना है। ठीक है, ये देखिए शेडिंग का जो ऑप्शन है ना, जो ये इसमें शेडिंग आई है, देखिए ये जो कलर है इसकी शेडिंग जो आई है ना, इसको आप अभी भी चेंज कर सकते हो। क्या करना है, सेलेक्ट करिए इसको, सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरीके से चेंज हो जाएगा, मतलब सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ सेटिंग पे जाइए, यहाँ पर काफ़ी सारे कलर दिए गए हैं, आप एक से बढ़कर एक कलर में जो है यहाँ से सेटिंग को बदल सकते हो। देखिए अभी रेड कलर में हो गया है। ठीक है, तो सेटिंग बटन का काम आप किसी भी रो को, किसी भी कॉलम को में जो है सेटिंग देने का काम कर सकते हो। जैसे मैं इसको जो है इस रो को सेटिंग देना चाहता हूँ तो मैं इस पर जा कर के इस रो को कुछ इस इस स्टाइल में सेटिंग दे देता हूँ। यही काम आप कॉलम के साथ भी कर सकते हो, बस कॉलम को इस तरीके से सेलेक्ट करिए, माउस का लेफ्ट बटन दबा करके आपको सेलेक्ट करना है, इतना आपको ध्यान देना है। ठीक है, बस आप इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए, सेटिंग पे जाइए, जो भी आप कलर में सेटिंग देना चाहते हो वो कलर यहाँ से जो है सेलेक्ट कर लीजिए।
वो अप्लाई हो जाएगा। देखिए यहाँ पर अप्लाई हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये शेडिंग वाला समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं बॉर्डर के बारे में, ठीक है। वैसे मैं आपको इसका काम बता दूं कि बॉर्डर का काम अपने ये जो हमने टेबल लिया है इसके अंदर बॉर्डर लगाने का काम करता है। इसमें कई सारे बॉर्डर के प्रकार दिए गए हैं, जैसे लेफ्ट साइड में बॉर्डर चाहिए, टॉप साइड चाहिए, बॉटम में चाहिए, ऑल बॉर्डर चाहिए, या आउट साइड में बॉर्डर चाहिए, या फिर जो है इनसाइड बॉर्डर चाहिए, सिर्फ अंदर अंदर है। ये सभी काम जो है हम यहाँ पर बॉर्डर लगाने का काम करेंगे। जैसे करना कैसे, मैं पहले तो ये टेबल को पूरी सेलेक्ट करता हूँ और इसको जो है बिल्कुल ऐसे जो है नॉर्मल लेकर आते हैं, ठीक है। नॉर्मल हम हम लोग आ गया जैसा पहले था। अभी देख सकते हो ये कैसे लाया मैं नॉर्मल, इसको मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से आने के बाद ये देखिए ये हमारा जो है प्लेन टेबल का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर दूंगा, बिल्कुल प्लेन टेबल आ गई है, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर आपको कस्टमाइज़ करके दिखा देता हूँ, सारी चीज़ें आपको अच्छे समझ आएगी बॉर्डर वाली, ठीक है। अभी देखिए मैं इसको जो है आपको समझाता हूँ। देखिए अभी हम जो है इसको पूरा सेलेक्ट करेंगे और हम इसमें से पूरा बॉर्डर हटाएंगे, ठीक है। यानी ये जो ब्लैक ब्लैक का बॉर्डर बना है ये पूरा हम लोग जो है इसको हटाएंगे। इसके लिए डिज़ाइन वाले में ही हमको जो है बॉर्डर वाले में नो बॉर्डर का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे। अभी देखोगे आपकी टेबल में कोई भी बॉर्डर नहीं है। ये जो लाइन दिखाई दे रही है ना ये ग्रिड लाइन है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर जाता हूँ, यहाँ पर जो है प्रिंट वाले पे जाते हैं और प्रिंट प्रीव्यू में देखोगे तो यहाँ पर कोई भी बॉर्डर नहीं आ रहा। आप देख सकते हो ये वो जो दिखा रहा था वहाँ पर वो ग्रिड लाइन है, यानी प्रिंट करोगे तो पूरा आपका डॉक्यूमेंट कुछ इस तरीके से आएगा और वो ये जो ग्रिड लाइन है वो नहीं आएगी, यानी बॉर्डर इसके अंदर है ही नहीं, ठीक है। तो एक तो आपने ये काम सीखा कि ये जो है डिज़ाइन टैब से आप ये बॉर्डर में जाकर के नो बॉर्डर कर सकते हो अगर आपको बॉर्डर नहीं चाहिए तो। लेकिन अगर आपको बॉर्डर चाहिए तो आप ऑल बॉर्डर कर दीजिए, पूरा बॉर्डर आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आप जो है नो बॉर्डर करने के बाद अगर सिर्फ आप आउटसाइड में बॉर्डर चाहते हो, सिर्फ बाहर बाहर बॉर्डर है, तो इस कंडीशन में क्या करोगे, देखिए आउटसाइड बॉर्डर है, आप आउटसाइड पे क्लिक करोगे, बाहर देखोगे तो सिर्फ आउटसाइड में ही बॉर्डर आएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये जो बॉर्डर वाला बटन है, इस बटन का इस्तेमाल करके आप अपने जो है टेबल में बॉर्डर ऐड कर सकते हो, बॉर्डर को हटा सकते हो, अपर साइड में बॉर्डर लाना, लेफ्ट साइड में, नीचे की साइड में, राइट साइड में बॉर्डर लाना हो, या फिर जो है इन साइड में बॉर्डर लाना हो, सिर्फ बीच में ही बॉर्डर रहेगा इस तरीके से, तो वो भी ला सकते हो, ठीक है। और देखिए इसी में जो है नीचे की साइड में और भी बटन दिए गए हैं, जैसे draw table, view grid line, border and shading. तो देखिए बॉर्डर एंड शेडिंग ये है, और ग्रिड लाइन जो है मैंने आपको बताई दी है कि ये जो ग्रिड लाइन दिखाई दे रही थी अभी देखिए वो भी नहीं दिखाई दे रही है, उसको आप जो है वहाँ से हटा और ला सकते हो। यहाँ पर डालने के बाद व्यू ग्रिड लाइन पर क्लिक कर दोगे तो आ जाएगी वो जो ग्रिड लाइन आ रही थी, ठीक है। इसमें ये जो बटन दिए गए हैं इनमें हमने सीख लिया है सभी के बारे में। हॉरिजॉन्टल लाइन लानी है तो हॉरिजॉन्टल इस तरीके से लाओगे तो बिल्कुल एक लाइन आ जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर जो बटन दिए गए हैं जैसे इसके अंदर ये है inside border, inside vertical border है, सिर्फ एक खड़ा खड़ा आएगा, इनसाइड हॉरिजॉन्टल बॉर्डर है। तो ये सारी चीज़ें आप आसानी से सीख जाओगे, बस इसमें देखिए आप। अब हम लोग जो है बात कर लेते हैं इन दो बटन्स के बारे में, और ये पेन कलर दिया गया है, ठीक है। देखिए सबसे पहले तो मैं यहाँ पर जो है नो बॉर्डर कर देता हूँ, बिल्कुल भी बॉर्डर नहीं रहेगा।
अब आते हैं पेन कलर के बारे में, ठीक है। सबसे पहले हमको कलर के बारे में समझना है, तब हम जो है इसके बारे में समझेंगे। देखिए जो हमने यहाँ पर बॉर्डर बनाया था उसका अगर आप कलर चेंज करना चाहते हो, यानी बॉर्डर का कलर चेंज करना चाहते हो, तो आप यहाँ पर जो है सबसे पहले पेन कलर वाले पर क्लिक करिए। जिस भी कलर में आपको बॉर्डर लेना है वो कलर चूज कर लीजिए इस तरीके से। इसके बाद जो है उस ये जो बॉर्डर है उसकी अगर मोटाई आपको कम या ज़्यादा करनी है तो आप यहाँ से जो है उसकी मोटाई भी कम ज़्यादा कर सकते हो। देखिए ये मोटाई दिया है, हम इतना मोटा कर लेते हैं। ये देखिए मोटा, इतना मोटा दिखा रहा है। इसके बाद जो है बॉर्डर में जाएंगे, ऑल बॉर्डर कर देंगे। ऑल बॉर्डर करने के बाद देखोगे हमारी टेबल में जो है बॉर्डर जो था वो मोटा भी हो चुका है और कलर भी चेंज हो चुका है। तो मेरे प्यारे दोस्तों आपने जो है यहाँ से ये सीख लिया होगा पेन का भी और ये आउटलाइन कलर भी, यानी आउटलाइन की मोटाई भी और ये बॉर्डर और शेडिंग, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ आएगी होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, ये तीन काम आप कर दीजिए। बस मैं आपसे यही चीज़ें चाहता हूँ, इसके बदले मुझे कोई पैसे वगैरह नहीं मिलते हैं। तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बिल्कुल फ्री में आप सभी को सारी चीज़ें अच्छी अच्छी सिखा रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पर ये जो ड्रा टेबल है इसको जो है हमने वहाँ पर भी सीखा था यहाँ पर, ठीक है। जैसे मैं इसको अनचेक करता हूँ, पहले इंसर्ट में जाने के बाद ड्रा टेबल में हमने सीखा था। यहाँ ये ड्रा टेबल और ये ड्रा टेबल बिल्कुल सेम है जो मैंने अभी आपको यहाँ पर दिखाई है। डिज़ाइन वाले में जाने के बाद ड्रा टेबल, यहाँ से भी क्लिक करके हम जो है कोई टेबल जो है बना सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि जितने भी हमने यहाँ पर मोटाई को जो है रखा है वो हमारे इसमें अप्लाई नहीं हुआ है, क्योंकि हमने इसमें अप्लाई नहीं किया था। लेकिन अब जो है हम ड्रा टेबल से जो भी टेबल बनाएंगे उसमें उतना ही मोटा जो है आउटलाइन यानी बॉर्डर बनेगा। आप यहाँ पर देख सकते हो, कोई कॉलम बनाना हो इस तरीके से बनाइए, रो बनानी हो इस तरीके से बनाइए। ड्रा टेबल का एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ, आप अच्छे से समझ जाओगे, बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं होगी। देखिए मैं आपको बता दूं कि जब आप कोई टेबल बनाते हो तो वो पहले से जो है वो उसका रो और कॉलम जो है फिक्स रहता है, ठीक है। जैसे कि देखिए इसमें जो है, इसमें देखिए ये भी रो आ, मतलब सेल फिक्स है, ये भी सेल फिक्स है, ये भी सेल फिक्स है। क्या ऐसा सेल है, क्या ऐसा सेल है? बिल्कुल भी नहीं है। ऐसे जो सेल अगर हमको कभी बनाने होते हैं, ऐसी हमकी टेबल की ज़रूरत होती है जिसमें ये सेल काफ़ी बड़ा रहे, ये दो सेल छोटे छोटे रहें, तो इस कंडीशन में हमारा जो है ड्रा टेबल काम करता है कि हम खुद से कोई टेबल बना सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार। तो ड्रा टेबल का मतलब यही है कि अगर हमको कोई ऐसी टेबल की ज़रूरत है जो हम जो है यहाँ पर जो है इंसर्ट वाले में से इस टेबल में से नहीं बना पा रहे हैं, तो हम उस कंडीशन में जो है हम ड्रा टेबल से जो है खुद की टेबल जो है इंसर्ट करा सकते हैं, खुद अपनी इच्छा अनुसार बना सकते हैं। ये समझ में आया आपको? अब ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब इसी के साइड में देखिए एक ये बटन है इरेजर का।
टेबल इरेजर, ठीक है, इस बटन का इस्तेमाल करके आप अपनी टेबल को मिटा सकते हैं। जैसे इस पर क्लिक करिए, ये देखिए हाईलाइट हो गया है। जिस भी टेबल को मिटाना है इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए, वो टेबल मिट जाएगी। अगर कोई ऊपर की साइड में से कोई एक लाइन डिलीट करनी है उस पर क्लिक करिए, वो लाइन डिलीट हो जाएगी, यानी ऊपर का बॉर्डर डिलीट हो जाएगा। नीचे का बॉर्डर डिलीट करना है तो नीचे वाला डिलीट करिए। पूरे इसको पूरे जो टेबल को डिलीट करना है तो आप जो है ये बस माउस का लेफ्ट बटन दबाइए, इस तरीके से जो है सिलेक्शन कर लीजिए सभी तरफ, फिर इसको जो है छोड़ दीजिए, डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों आपको इरेज टेबल, ड्रा टेबल और ये सारे फंक्शन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब हम लोग जो है डिज़ाइन टैब के बारे में सीख चुके हैं। अब हम लोग जो है लेआउट टैब के बारे में सीखेंगे। लेआउट टैब में जो है सबसे ऊपर की साइड में ही आपको जो है एक सेलेक्ट का बटन मिलता है। आप इस पर क्लिक करके पर्टिकुलर कोई एक चीज़ को सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे सेल सेलेक्ट करना हो, कॉलम सेलेक्ट करना हो, रो सेलेक्ट करना हो या फिर पूरी टेबल को ही सेलेक्ट करना हो, तो सिलेक्शन का सारा काम सेलेक्ट से होता है। देखिए, ठीक है, जैसे जो है मैं सेल सेलेक्ट करना चाहता हूँ तो मैं जैसे ही सेलेक्ट सेल पर क्लिक करूँगा तो जहाँ पर मेरा कर्सर माउस जो है क्लिक था वो सेल सेलेक्ट हो जाएगी। जैसे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पर आने के बाद सेलेक्ट सेल, तो देखेंगे ये सेल जो है सेलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से मैं जो है सेलेक्ट कॉलम पे क्लिक करूँगा तो जहाँ पर मेरा ये माउस जो है क्लिक था, कर्सर जो क्लिक था, वो पूरी की पूरी कॉलम जो है सेलेक्ट हो जाएगा। देखिए अभी यहाँ पर इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और मैं इस रो को जो है सेलेक्ट करना चाहता हूँ तो यहाँ पर सेलेक्ट रो को क्लिक करूँगा तो पूरी रो सेलेक्ट हो जाएगी। इसी तरीके से अगर मैं नीचे की साइड में सेलेक्ट पूरी टेबल यानी पूरी टेबल को सेलेक्ट करना है तो इस पर सेलेक्ट सेलेक्ट टेबल पे क्लिक कर दोगे तो पूरी टेबल जो है सेलेक्ट हो जाएगी। अब बात करते हैं व्यू ग्रिड लाइन के बारे में। तो ये ग्रिड लाइन के बारे में मैंने आपको समझा दिया है। ये जो ब्लू कलर की दिखाई दे रही है लाइन, यही जो ग्रिड लाइन है। इस पर क्लिक कर दोगे तो वो लाइन हट जाएगी और इस पर क्लिक कर दोगे तो वो लाइन आ जाएगी। अब बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ वाले बटन के बारे में। तो प्रॉपर्टीज़ वाले बटन को समझने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ टेक्स्ट टाइप करके रखे हैं, मैं इसको इसमें आपको समझाऊंगा तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ से हम लोग चलते हैं टेबल में, यहाँ से एक टेबल को इंसर्ट करा लेते हैं। कॉलम हमारा पाँच ही रहेगा, रो दस ले लेते हैं और यहाँ से जो है इस टेबल को इंसर्ट करा लेते हैं। अभी देख सकते हो यहाँ पर टेबल आ चुकी है। ठीक है, अभी देखिए लेआउट वाले में ये जो प्रॉपर्टीज है इसका क्या काम है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए ये देखिए यहाँ पर आप जो है अपनी टेबल को अलाइनमेंट कर सकते हो, लेफ्ट में, राइट में, सेंटर में ला सकते हो। साथ ही साथ जो है टेक्स्ट रैपिंग भी कर सकते हो। कैसे इस्तेमाल करना है देखिए, ये अभी जो है लेफ्ट पे क्लिक है इसलिए हमारी जो है टेबल लेफ्ट साइड में आ रही है। अगर मैं सेंटर पर क्लिक करके ओके कर दूंगा तो हमारी टेबल जो है देखिए सेंटर में आ चुकी है। इसी तरीके से जो है अगर मैं राइट साइड में क्लिक करके और जो है ओके कर दूंगा तो हमारी टेबल जो है राइट साइड में आ जाएगी। ठीक इसी तरीके से मैं चाहता हूं कि हमारी जो टेबल है, ये जो टेबल हमने ली है वो हमारे ये जो हमने ये जो बनाया है डॉक्यूमेंट इसके जो है ऊपर रहे या बीच में रहे, उसके आसपास जो है डॉक्यूमेंट रहे, तो हम टेक्स्ट रैपिंग का इस्तेमाल लेंगे, अराउंड कर देंगे और ओके कर देंगे। तो देखोगे हमारी टेबल जो है इधर साइड में आ रही है, साथ साथ डॉक्यूमेंट भी इधर आ रहा है। और हम यहाँ से उठा करके अगर टेबल को यहाँ लेकर आएंगे तो देखोगे हमारी टेबल यहाँ पर भी आ जाएगी, साथ साथ कुछ डॉक्यूमेंट इधर लिखे होंगे कुछ इस तरीके से। ठीक है, अब हमने कोई ऐसा डॉक्यूमेंट बनाया है जिसमें टेक्स्ट की भी ज़रूरत है, साथ ही साथ हमको टेबल में भी कुछ समझाना है, तब हमारे लिए ये फंक्शन काम करता है प्रॉपर्टीज़ वाला, जिसमें हम लोग जो है टेबल को लेफ़्ट राइट जो है मिडिल में या फिर किसी कंटेंट के बीच में टेबल को इंसर्ट करा सकते हैं। अभी आप में से काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे मैंने टेबल को उठा करके यहाँ पर कैसे ला दिया। आप भी ला सकते हो, बस ये जो प्लस का आइकन बना है इस पर क्लिक करिए, कहीं पर ले ले जा करके आप इस तरीके से रख सकते हो ऐसे, ठीक है। टेबल को ऊपर नीचे दाएं बाएं ले जाना हो तो आप यहीं से जो है टेबल को मूव करा सकते हो। तो यहाँ से मेरे ख्याल से ये प्रॉपर्टीज़ वाला भी आपको जो है ऑप्शन पूरा कंप्लीट समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं ये जो डिलीट बटन दिया है इसके बारे में। तो इस बटन पे क्लिक करके आप जो है अपने टेबल में से सेल को डिलीट कर सकते हो, कॉलम को, रो को, टेबल को, पूरी टेबल भी आप डिलीट कर सकते हो, साथ साथ सेल रो कॉलम भी डिलीट कर सकते हो। करना कैसे है, जैसे कि ये जो लिखा है मुझे ये सेल जो है डिलीट करनी है, तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा कर्सर को, इसके बाद यहाँ पर आऊँगा, सेल को डिलीट कर दूंगा। इसके बाद जो है ये देखिए शिफ्ट करने के लिए बोलेगा, तो आपको जो है यहाँ पर जो है शिफ्ट टू लेफ्ट कर दोगे, ओके कर दोगे, तो देखिए कि वो जो है डिलीट हो गया, वो हमारा अंक डिलीट हो गया। देखिए यहाँ से हमने शिफ्ट कर दिया था, इसकी वजह से ये जो हमारे यहाँ के ये जो टेक्स्ट थे, यानी जो डाटा हमारा इधर का था वो इधर शिफ्ट हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है सेल को डिलीट कर दोगे, क्योंकि यहाँ से सेल डिलीट हो जाएगी तो ये सेल इधर खिसक कर आ गई थी, ठीक है। इसी तरह से जो है आप कॉलम को भी डिलीट कर सक कर सकते हो। मैं ये कॉलम ही डिलीट करना चाहता हूँ, देखिए इंग्लिश वाला, तो मैं यहाँ पर जो है डिलीट कॉलम पे क्लिक कर दूंगा, तो इंग्लिश वाला कॉलम आप देखोगे डिलीट हो गया, ठीक है। कंट्रोल जेड से इसको वापस ला सकते हैं, आपको पता होगा। इसके बाद इसी तरीके से अगर आप जो है पूरी रो को डिलीट करना चाहते हो, सेल और कॉलम हमने डिलीट करना सीख लिया, पूरी रो को डिलीट करना चाहते हो, जैसे कि जहाँ पर हमारा ये जो कर्सल है, ये वाली पूरी, ये जो रमेश वाला जो डाटा है, ये पूरा का पूरा रो ही डिलीट हो जाएगा। कैसे, देखिए यहाँ पर जाइए, डिलीट रो कर दीजिए, देखिए रमेश वाला पूरा डाटा हमारा जो है डिलीट हो गया और हमारी टेबल ऊपर की साइड में शिफ्ट हो गई है। ठीक इसी तरीके से हमारी सेल वाली भी इधर शिफ्ट हो गई थी, ठीक है। आपको अब चीज़ें समझ में आ रही होगी। अगर मैं इसे पूरी टेबल को ही डिलीट करना चाहूँ तो ये डिलीट बटन है, इस पर क्लिक कर दूंगा, पूरी टेबल ही हमारी डिलीट हो जाएगी, ठीक है। कंट्रोल जेड से वापस ला लेते हैं। अभी देखिए यहाँ पर ये जो बटन दिए गए हैं सभी का इस्तेमाल करना आपने सीख लिया होगा। टेबल को डिलीट करने का मैंने एक और ऑप्शन आपको बताया था कि ये जो प्लस बटन है इस पर क्लिक करिए और इसके बाद शिफ्ट के साथ जो है डिलीट बटन दबा दीजिए, वो डिलीट हो जाता है। शिफ्ट के साथ डिलीट बटन, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ से हमने जो है लेआउट टैब में डिलीट बटन को कंप्लीट कर लिया है। अब बात करते हैं इंसर्ट वाले ये जो बटन दिए गए हैं, देखिए insert above, insert below, insert left right, in button का इस्तेमाल करके हम जो है कॉलम और रो को इंसर्ट करा सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर आता हूँ, ये वाले गुलाब वाले सेल में हम लोग आ गए हैं और मुझे इंसर्ट एबव इसके ऊपर जो है एक रो चाहिए, तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा, देखोगे एक रो जो है यहाँ पर आ चुकी है, ठीक है।
इसी तरीके से इंसर्ट बिलो, नीचे एक रो चाहिए तो मैं इसके क्लिक कर दूंगा, नीचे एक रो आ जाएगी। अभी देख सकते हो नीचे भी रो आ गई है, ठीक है। इसी तरीके से अगर कॉलम चाहिए तो मैं ये जो रोल नंबर लिखा हुआ है इस वाले कॉलम में आ जाऊंगा। इसी के जो है लेफ़्ट साइड में मुझे इस साइड में एक कॉलम चाहिए तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा, एक लेफ़्ट साइड में कॉलम आ चुका है, ठीक है। अगर मुझे राइट साइड में चाहिए था तो मैं राइट साइड में क्लिक कर दूंगा, ये आ जाएगा। इतना आपको समझ में आया, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं मर्ज के बारे में, स्प्लिट के बारे में और स्प्लिट टेबल के बारे में, स्प्लिट सेल और स्प्लिट टेबल के बारे में, ठीक है। देखिए मर्ज क्या होता है, जब आप एक से ज़्यादा सेल को एक साथ जोड़ना चाहते हो तो उसे मर्ज करना बोलते हैं। जैसे मैं इस पूरे कॉलम को सेलेक्ट कर लेता हूँ और जितने सेल इसमें दिए गए हैं इसको मैं मर्ज करना चाहता हूँ, पूरे ये कॉलम को एक सेल बनाना चाहता हूँ, तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा। इसके बाद जो है मर्ज सेल पे क्लिक करूँगा तो देखोगे ये जो है पूरा कॉलम एक सेल में कन्वर्ट हो चुका है। इसी तरीके से जो है स्प्लिट सेल का जो ऑप्शन है, अगर आप इस सेल में दो सेल बनाना चाहते हो, ये जो सेल हमारा एक है इसमें दो सेल बनाना चाहते हो तो बस इस पर क्लिक करिए और इसको जो है नंबर ऑफ़ कॉलम दिया है दो बोल रहा है और नंबर ऑफ़ रो ये हम जो है इसको एक ही रहने देंगे। नंबर ऑफ़ कॉलम यानी कॉलम एक ही रहे लेकिन रो जो है इसमें दो बन जाए। रो मैं यहाँ पर ओके करता हूँ, ओके। तो देखिए यहाँ पर दो रो बन गई है, एक ऊपर की साइड में एक नीचे की साइड में। तो स्प्लिट सेल का भी मतलब आपको समझ में आ गया होगा। स्प्लिट सेल का मतलब ये होता है कि सेल को स्प्लिट कर देना, उसको बराबर भागों में काट देना, तोड़ देना। इसी तरीके से अगर आप ऊपर की साइड में स्प्लिट सेल करोगे तो यहाँ पर करने के बाद यहाँ पर अगर कॉलम को भी, अगर इसमें आप कॉलम भी एक ऐड करना चाहते हो ना तो आपको कॉलम वहाँ पर दे देना है। कितनी रो ऐड करना चाहते हो वो रो यहाँ पर दे दीजिए, ओके कर दीजिए। देखिए दो कॉलम हमने बनाए थे, दो कॉलम बन गए हैं, दो रो भी हमने बनाई थी, दो रो भी बन गए हैं। तो स्प्लिट सेल अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब स्प्लिट टेबल का क्या काम है, स्प्लिट टेबल को समझने के लिए मैं पूरा जो है कंट्रोल जेड करता हूँ। जो भी चीज़ें हमने इंसर्ट कराई थी वो सब हट चुकी है, बिल्कुल हमारा फ्रेश हो चुका है। स्प्लिट टेबल का क्या मतलब है अभी मैं आपको बता देता हूँ। आप जो है अपनी टेबल को स्प्लिट कर सकते हो, मतलब बीच से ही कट कर सकते हो। ये देखिए इसमें बॉर्डर तो है नहीं, तो सबसे पहले हम लोग जो है यहाँ पर जाते हैं और डिज़ाइन में जा कर के बॉर्डर लगाना मैंने आपको बताया था, बॉर्डर लगा लेते हैं। और इसका जो है कलर मोटाई थोड़ी कम करते हैं और इसका जो है कलर जो है हम लोग ब्लैक ही करने देते हैं क्योंकि ब्लैक सबसे अच्छा लगता है, बाकी आपकी मर्जी है। ऑल बॉर्डर कर देते हैं। अभी देखिए हमारा कुछ टेबल इस तरीके से बन चुका है। अब आपको अच्छे से समझ में आएगा, इसीलिए मैंने जो है यहाँ पर बॉर्डर लगाया, ठीक है। देखिए मैं इसमें क्लिक करता हूँ और मैं चाहता हूँ रमेश यहाँ से, ये जो रमेश वाला जो है रो है यहाँ से जो है हमारी टेबल स्प्लिट हो जाए, कट हो जाए, ऊपर अलग हो जाए नीचे अलग। तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा, स्प्लिट टेबल पर क्लिक करूँगा। देखोगे रमेश के यहाँ से जो है टेबल स्प्लिट हो गई है, ऊपर अलग एक टेबल बन गई है, नीचे अलग एक टेबल बन गई है। तो यहाँ से आपको स्प्लिट टेबल का भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। ऑटो फिट की बात करते हैं आप।
तो ये जो ऑटो फिट है ना, इसके बारे में मैंने आप सभी को पीछे भी बता दिया है, जैसे auto fit content, auto fit window, fixed column width, ठीक है, जो मैंने आपको अभी जो है पीछे बताया था, मैं आपको वहाँ पर भी जा कर के दिखा देता हूँ। जो आपने पीछे ये सारी चीज़ें समझ ली है। देखिए यहाँ पर जाने के बाद हमने ये जो चीज़ें समझी थी बिल्कुल सेम यही चीज़ें जो है यहाँ पर हमको मिली हैं ऑटो फिट वाले में। ऑटो फिट कंटेंट अगर आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपका कंटेंट जब जितना टाइप करोगे उतना ऑटो फिट हो जाएगा। ऑटो फिट विंडो जितनी आपकी ये जो है रूलर है उसके हिसाब से हो जाएगा। आ तो आ, जो फिक्स्ड कॉलम विड्थ है, जो इसका एक फिक्स्ड जितना आप सेंटीमीटर तय करोगे उतना आ जाएगा। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। अब जो है विड्थ और हाइट का ये जो बटन है, इस यहाँ से जो है आप किसी भी सेल का साइज जो है खुद से मैनुअली बढ़ा सकते हो। तो सबसे पहले इसको जो है मर्ज करते हैं, कंट्रोल जेड, फिर से जो है सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अब जो है हम लोग मान लीजिए हमको ये जो रोल नंबर है इसका जो है जो है हाइट और विड्थ बढ़ाना है इस सेल का, तो हम इस पर जाएंगे, हाइट बढ़ानी है तो हाइट पे क्लिक करोगे, देखो हाइट बढ़ रहा है। और इसी तरीके से विड्थ बढ़ानी है तो विड्थ जो है कम हो रही है, और यहाँ से जो है ऊपर क्लिक करोगे तो बढ़ेगी, यहाँ से कम भी कर सकते हो, यहाँ से कम करिए, यहाँ से बढ़ाइए, ये सारी चीज़ें मैनुअली आप कर सकते हो, ठीक है। ठीक यही काम आप यहाँ से अगर नहीं करना चाहते तो आप अपने माउस से भी कर सकते हैं। जब आप इस पट मतलब ये बॉर्डर पे लेके जाओगे तो आपको देखोगे आपका माउस पॉइंटर जो है जो वो बदल जाएगा कुछ इस तरीके से। अब जो है माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करिए, नीचे की साइड में ड्रैग करोगे, छोड़ दोगे तो इस तरीके से बन जाएगा, ऊपर की साइड में लेके जाओगे तो इस तरीके से बन जाएगा। अब जो है कॉलम को घटाना बढ़ाना है तो कॉलम को इस तरीके से कर लीजिए, कॉलम जो है घट बढ़ जाएगा। फिर इस तरीके से कर लीजिए, थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हो अपने माउस से ही, मतलब इस तरीके से लेफ्ट बटन का इस्तेमाल करना है। यहाँ पर आपको ध्यान देना है, लेफ्ट बटन को बस बॉर्डर पे लेके जाइए, कुछ इस तरीके से आपका जो है माउस पॉइंटर बन जाएगा। इसके बाद लेफ्ट बटन क्लिक करिए, ड्रैग करिए, जिधर लेके जाना है छोड़ दीजिए। इतना आपको समझ में आ गया होगा ये वाली चीज़ें। अब बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूट रो और डिस्ट्रीब्यूट कॉलम में। आपने देखा होगा कि जब भी हम लोग जो है इस तरीके से कोई काम करते हैं तो कोई हमारा कॉलम पतला हो जाता है, कोई ज़्यादा चौड़ा हो जाता है, कोई और पतला हो जाता है बिल्कुल इतना ही, कोई और जो है बिल्कुल पतला हो जाता है, कोई और चौड़ा हो जाता है। तो इस तरीके से हमारा कॉलम और जो है रो भी कुछ इस तरीके से हो जाती है। देखिए कुछ ज़्यादा चौड़ी हो गई, कुछ कम हो जाती है। तो ये जो बटन दिया गया है डिस्ट्रीब्यूट रो और कॉलम, इन्हीं को फिक्स करने के लिए दिया गया है। जब आप जो है डिस्ट्रीब्यूट रो पे क्लिक करोगे तो बिल्कुल सेम एक बराबर जो है सभी की सभी आपकी रो हो जाएंगी, किसी में जो है डिफरेंट नहीं होगा। देखिए सभी के सभी जो है रो का साइज ऊपर की साइड में देख सकते हो बिल्कुल सेम है, ये भी इतनी बराबर है, ये भी अभी। अगर उसी तरीके से आप कॉलम का भी साइज बिल्कुल सेम चाहते हो कि जितना ये एक बराबर सभी कॉलम का साइज़ रहे, तो बस आप इस पर क्लिक कर दीजिए, बिल्कुल एक साइज़ में सभी कॉलम का साइज़ आ गया। अभी आप देख सकते हो, ठीक है। पहले कैसे था, इस तरीके से था, लेकिन हमने जैसे ही इस पर क्लिक कर दिया तो बराबर भागों में डिस्ट्रीब्यूट हो गया है। और इसी तरीके से हमारा रोज पहले कैसे था, ऐसे था, अगर हम जो है इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा रो भी बराबर में हो जाएगा। तो यहाँ से ये भी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं अलाइनमेंट वाले भाग में ये जो बटन दिए गए हैं आखिर इनका क्या काम है।
तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो आप अपने टेबल में जो भी ये टेक्स्ट या नंबर जो भी डाटा लिखोगे उसको अलाइनमेंट करने के लिए इस बटन का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि मैं इस सेल को जो है थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ और ये जो नंबर लिखा है और इस नंबर को ये देखिए अभी राइट साइड से अलाइन है, लेफ़्ट साइड से सॉरी लेफ़्ट साइड से अलाइन है। अगर मैं जो इसको इस बटन पे क्लिक कर देता हूँ तो सेंटर में आ जाएगा। अभी देख सकते हो सेंटर में हो गया है। अगर मैं इस बटन पे क्लिक कर देता हूँ तो राइट साइड से अलाइन हो जाएगा। वहीं अगर मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ मिडिल में आ जाएगा। वहीं मैं अगर मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा तो नीचे की साइड में आ जाएगा। तो इस बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने जो टेबल बनाई है उसके अंदर जो है जो भी डाटा लिखा है उसको अलाइनमेंट कर सकते हो। जैसे मैं इन सभी को एक साथ सेलेक्ट कर लेता हूँ, इन सभी को, और यहाँ पर जो है मैं मिडिल पे क्लिक कर देता हूँ तो देखोगे मेरे सारे के सारे ये जो डाटा थे वो मिडिल में जो है एंटर हो चुके हैं। ठीक है, ये देखिए सब के सब बिल्कुल मिडिल में आ रहे हैं। तो यहाँ से जो है आप अपने सेल के अंदर जो भी लिखा है उसको जो है अलाइनमेंट कर सकते हो। ये समझ में आया। बात करते हैं इसके बारे में। तो इसका ये है टेक्स्ट डायरेक्शन का। इसके इस बटन का इस्तेमाल करके आप अपने टेक्स्ट को अलग डायरेक्शन में सेट कर सकते हो। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखोगे हमारा टेक्स्ट जो है इस तरीके से हो चुका है। अगर मैं दोबारा से इस पर क्लिक करूँगा तो देखोगे इस तरीके से आ गया है। दोबारा से मैं क्लिक करूँगा तो नीचे आ जाएगा। दोबारा से मैं क्लिक करूँगा तो इधर आ जाएगा। अगर मैं इस बटन पर क्लिक कर दूँगा तो बीच में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इन सभी बटन्स पे भी ये टेक्स्ट डायरेक्शन पे क्लिक करने के बाद आप इन बटन्स पे ज़रूर ध्यान दीजिए, तभी आपको जो है सभी चीज़ें अच्छे से समझ आएगी। तो यहाँ से जो है आप अपने टेक्स्ट का डायरेक्शन दे सकते हो, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझ में आई। अब जो है मैं आपको बता देता हूँ सेल मार्जिन के बारे में। तो देखिए सेल हमारा ये है, ये सेल कहते हैं, और मार्जिन किसे कहते हैं, जो सेल में जो डाटा है इसके अगल बगल ऊपर नीचे जो मार्जिन छूटी होती है उसी को जो है मार्जिन बोला जाता है, जो स्थान छूटा होता है। जैसे मैं इसको सेलेक्ट करके सेंटर में करके मिडिल में कर देता हूँ, अब आपको अच्छे समझ में आएगा। देखिए ये जो हमारा डाटा है इसके ऊपर भी जगह छूटी है और इधर भी छूटी है, इधर भी, इधर भी। तो यही जो है हमारे सेल की मार्जिन है। ये सेल के अंतर्गत हम लोग काम कर रहे हैं इसलिए सेल मार्जिन आ रहा है। वैसे इसको जो है मार्जिन बोला जाता है, लेकिन सेल के अंदर हम लोग काम कर रहे हैं तो इसलिए इसको जो है सेल मार्जिन बोला जाएगा। सबसे पहले तो मैं यहाँ से करता हूँ इसको सेलेक्ट और यहाँ से करता हूँ इसको सेंटर। अभी देखिए ये सेंटर हो चुका है। अब जो है हम एक ही सेल में जो है मार्जिन को अप्लाई करेंगे। यहाँ से जो है हम सेल पे चलते हैं। सेल पे जाने के बाद यहाँ पे देखिए लेफ्ट और राइट साइड में zero point zero eight eight की मार्जिन दिखा रहा है, क्योंकि देखिए यहाँ पर भी जो है राइट साइड में लेफ्ट साइड में दोनों तरफ मार्जिन छूटी हुई है, लेकिन ऊपर भी मार्जिन नहीं है ना ही नीचे मार्जिन है, इसलिए टॉप और बॉटम में जीरो जीरो दिखा रहा है। तो हम जो है इसको भी थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, इसको भी जीरो पॉइंट एट कर लेंगे। आपकी मर्जी है, आप ज़्यादा भी कर सकते हो कम भी कर सकते हो। करने के बाद हम जो है इसको ओके कर देंगे। तो देखोगे ऊपर की साइड में भी मार्जिन छूटी है और नीचे की साइड में लेफ्ट राइट इधर भी मार्जिन छूटी है। तो सेल मार्जिन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने सेल में जो भी डाटा लिखा है उसमें एक मार्जिन सेट कर सकते हो। यहाँ से ये चीज़ें समझ में आई आपको। अब बात करते हैं शॉर्ट के बारे में। तो शॉर्ट बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने जो सेल में डाटा तैयार किया उसको शॉर्ट कर सकते हो। जैसे कि देखिए मैं इसको क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद देखिए नाम ये जो सेलेक्ट आ रहा है, तो नाम वाले पे हम जो है इसको शॉर्ट करेंगे नेम वाइज। यहाँ से देखिए नेम वाइज जो है हम लोग इसको शॉर्ट करेंगे, ये जो नाम है यही शॉर्ट होगा, ठीक है। सबसे ए ए से लेकर के स्टार्ट होगा, यानी ए बी सी डी से स्टार्ट होगा, जेड तक जाएगा। हम नेम सेलेक्ट कर लेते हैं, इसको असेंडिंग ऑर्डर करते हैं और यहाँ से ओके करते हैं। तो देखिए ये देखिए चेंज हो चुका है, जी आता है, ए के बाद जो भी लेटर हमने नहीं लिखे हैं उसके बाद जो भी आता है वो आया है, फिर मतलब एक सीरियल में देखिए यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। अगर आप जो है दोबारा इसी पे क्लिक करके और इसको डिसेंडिंग कर देते हो तो बिल्कुल उल्टा हो जाएगा। देखिए नीचे आ गया है और ये ऊपर आ गया है। इतना समझ में आया आपको। वही चीज़ आप जो है यहाँ पर जो है हमने नाम से किया है और आप अदर ये जो हेडिंग दिए हो इनसे भी कर सकते हो। कैसे करना है देखिए इस पर क्लिक करिए, नाम की जगह पर जो है सभी ये चीज़ें आ रही हैं जो हमने इसमें हेडिंग दी है वो सभी सभी यहाँ पर दिख रहा है। रोल नंबर से कर लेते हैं, रोल नंबर से करने के बाद असेंडिंग में कर देते हैं। मैं चाहता हूँ कि सबसे जो पहला है ऊपर आए, उसके बाद बारी बारी से जो है जो नंबर है वो नीचे आए, तो हम जो है इसको ओके करेंगे। तो देखोगे यहाँ जो है पहला दूसरा पहला चौथा पाँचवा ये जो सीरियल नंबर से स्टार्ट हो गया है, ठीक है। ये समझ में आया आपको। इसी तरीके से आप जो है जितने भी यहाँ पर हेडिंग्स आपने बनाई है यहाँ पर इन सभी के थ्रू आप जो है इसे शॉर्ट कर सकते हो। सभी हेडिंग्स यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाती हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ें मैंने बता दी है, आप इसको जो है करके देख लीजिए। अब बात करते हैं रिपीट हेडर रो के बारे में। तो ये बटन तब काम में आता है जब आपकी टेबल काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती है। अभी तो टेबल छोटी है, कभी कभार आप ऐसी टेबल बनाओगे जो आपके पेज से जो है बहुत बड़ी हो जाएगी, तो आपको ये जो हेडर रो का ये डाटा है यानी name, roll number, Hindi, math, ये जो जो मैंने जो हेडिंग दी है ये आपको अगले पेज में भी तो चाहिए कि ये आपको पता चले कि क्या हमने लिखा है, ठीक है। तो ये रिपीट करेगा हेडर रो, यानी ये जो ऊपर वाली रो है इसको हर पेज में जो है रिपीट करता है। तो यहाँ से आपको ये भी समझ में आ गया होगा। जब आपको जो है इस हेडर रो को हर पेज में रिपीट करवाना है तो आप जो है इस बटन पे इसको सेलेक्ट करिए और इस बटन पे बस क्लिक कर दीजिए, वो रिपीट हो जाएगा। इतना आपको ध्यान देना है, ठीक है। अब बात करते हैं इस बटन के बारे में। तो इस बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपनी टेबल को जो है कन्वर्ट कर सकते हो टेक्स्ट में। अभी देखिए ये टेबल बनी है, अभी जो है हम जो है इस पर क्लिक करेंगे, कन्वर्ट टू टेक्स्ट में क्लिक कर देंगे तो हमारी जो है टेबल कन्वर्ट हो जाएगी टेक्स्ट में। इसमें आपको टैब्स पे ही रहने देना है और इसको ओके कर देना है। तो देखोगे जो हमारी टेबल है वो टेक्स्ट में कन्वर्ट हो चुकी है। अब हम इस पर कहीं पर भी क्लिक करेंगे तो जो हमारा डिज़ाइन और लेआउट टैब ओपन हो रहा था वो ओपन नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारी जो टेबल है वो पूरी सी पूरी जो है हमारी टेक्स्ट में जो है कन्वर्ट हो चुकी है। तो यहाँ से आपको जो है ये भी समझ में आ गया होगा लेआउट वाले में convert text to convert to text में, ठीक है। अब बात करते हैं ये जो लास्ट बटन दिया है फार्मूला वाला, तो इसका क्या काम है। तो इसमें देखोगे आप कई सारे जो है फार्मूले दिए होते हैं, तो इन फार्मूलों को कैसे इस्तेमाल करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए अभी ये हाईलाइट नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और एक यहाँ पर जो है रो इंसर्ट करा लेता हूँ नीचे की साइड में, और मैं इसी को जो है आपको जोड़ करके दिखा देता हूँ। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और फार्मूले पे जाता हूँ और यहाँ देखिए सम का फार्मूला ऑटोमेटिक अप्लाई हो चुका है। ये देखिए ये सम लिखा है। इसके बाद एबव, एबव इसमें जो फार्मूला सम में अप्लाई होता है वो एबव होता है, लेफ्ट राइट इस तरीके से होता है, ठीक है। और अगर आप चाहो तो और भी फंक्शन को इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे और भी फार्मूले दिए हैं, इनको भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है सम फार्मूला अप्लाई हो चुका है, हम जो है इसको ओके करेंगे बस। तो देखोगे जितना भी ये था इस सभी का जो है सम होकर के आ चुका है। इसी तरीके से अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर फार्मूले पे जा कर के सम ऑटोमेटिक आ चुका है, ओके कर दूँगा तो इसका भी सम आ जाएगा। इसी तरीके से इस पर क्लिक करके सम पे क्लिक करके ये कर दूँगा, ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो फार्मूले में कई सारे फार्मूले हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए फार्मूले में मैंने आपको एक चीज़ बताई है कि जब आप इस पर क्लिक करते हो तो एबव आ जा रहा है, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पर जो है राइट साइड का जो है जो है जोड़ना चाहता हूँ, यानी ये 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 अंक जोड़ना चाहता हूँ, तो कैसे करूँगा? तो बस ये एबव जो लिखा है इसको जो है आपको राइट लिख देना है। क्या लिख देना है? R I G H T, right लिख देना है। बस जैसे ही आप राइट लिख करके ओके करोगे तो राइट साइड का जो भी कैलकुलेशन होगा वो इस तरीके से होकर के आ जाएगा। ठीक इसी तरीके से अगर आपको ये सारे के सारे जो है राइट साइड में जोड़ने हैं तो आपको लेफ़्ट वाला लिखना होगा, यानी अगर आप जो है जहाँ पर कैलकुलेशन कर रहे हो उसके लेफ़्ट साइड का जोड़ना है तो ये जो फार्मूला आप अप्लाई करोगे इसमें लेफ़्ट लिख देना है। अगर राइट साइड का जोड़ना है तो राइट लिख देना है, ऊपर का जोड़ना है तो अबव लिख देना है, नीचे का जोड़ना है तो बिलो लिख देना है। इस तरीके से जो है आप फार्मूले बटन का इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ से हमने जो है डिज़ाइन टैब और लेआउट टैब, इन दोनों टैब के बारे में सीख लिया है। तो इस बात पे इस वीडियो को एक लाइक तो ज़रूर बनता है और मैं उम्मीद करूंगा आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा। अब जो है हमने टेबल तक कंप्लीट कर लिया है। अब हम लोग जो है इंसर्ट टैब के पिक्चर वाले बटन का इस्तेमाल करना सीखेंगे। तो पिक्चर वाले बटन का इस्तेमाल करके आप जो है ms word में पिक्चर को इंसर्ट कर सकते हो। जैसे ही आप पिक्चर पे क्लिक करोगे आपके कंप्यूटर या लैपटॉप की गैलरी खुल जाएगी। जो भी पिक्चर को आप लाना चाहते हो, जिस भी पिक्चर को आप इंसर्ट कराना चाहते हो, उस पिक्चर को बस सेलेक्ट करिए और इंसर्ट पे क्लिक कर दिए, वो पिक्चर जो है इस तरीके से आ जाएगी। अभी आप देखोगे जैसे ही हमने पिक्चर को सेलेक्ट किया है, इसके बाद एक फॉर्मेट टैब ओपन हो चुका है। तो इस पिक्चर की जितनी भी फॉर्मेटिंग होती है उसको करने के लिए एक अलग से टैब ओपन होता है जिसको फॉर्मेट टैब बोला जाता है। इस पिक्चर को फॉर्मेटिंग हम लोग इन्हीं बटन्स का इस्तेमाल करके करेंगे। और आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं जो नए होते हैं और पिक्चर तो ले आते हैं इस तरीके से, लेकिन जैसे ही गलती से बाहर क्लिक कर देते हैं तो फॉर्मेट टैब गायब हो जाता है और वो परेशान हो जाते हैं कि आखिर फॉर्मेट टैब गया कहाँ, अभी तो यहाँ पर दिख रहा था। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, फॉर्मेट टैब तभी आया था जब आप पिक्चर लेकर आए थे। तो जब आप पिक्चर पे क्लिक करोगे यानी पिक्चर पे कोई काम करोगे तभी ये फॉर्मेट टैब ओपन होगा। तो अगर आपके साथ भी ये गलती हो रही है कि बाहर क्लिक करने पे फॉर्मेट टैब गायब हो जा रहा है तो आप तुरंत जो है फॉर्मेट मतलब पिक्चर पे क्लिक करिए, फॉर्मेट टैब आ जाएगा।
तो हम जो है अब बात कर लेते हैं इन सभी बटन्स के बारे में, ये बटन्स क्यों आते हैं। फ़िलहाल आप जो है ये पिक्चर वाले बटन का इस्तेमाल करना सीख गए होंगे, सिर्फ पिक्चर लाने के लिए इस बटन का इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए फॉर्मेट टैब में जितने भी बटन दिए गए हैं इन सभी के बारे में हम लोग बारी बारी से बात करते हैं। सबसे पहला बटन है ब्राइटनेस का। अगर आप जो है अपनी पिक्चर की ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आप यहाँ से अपनी पिक्चर की ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। पिक्चर करेक्शन करेक्शन ऑप्शन पे क्लिक करके आप जो है मैनुअली यहाँ से जो है इसको जो है खुद से जितना चाहो उतना ब्राइटनेस और कंट्रास्ट कर सकते हो। ये चीज़ हो गया है। रीसेट पिक्चर पे क्लिक कर दोगे तो पिक्चर बिल्कुल पहले जैसी हो जाएगी। इसके बाद नीचे की साइड में दिया है कंट्रास्ट का, तो ब्राइटनेस और कंट्रास्ट मैंने पीछे ही बता दिया है और यहाँ पर भी देख लीजिए, यहाँ से आप कंट्रास्ट बढ़ा सकते हो। इसके बाद जो है इसी के नीचे एक और बटन मिलता है री कलर का, तो इस बटन पर क्लिक करके आप जो है अपनी पिक्चर को कलराइज कर सकते हो, अलग अलग कलर में कर सकते हो। देखिए अभी ये कलर में हो चुका है, दूसरे कलर में आ चुका है ये। तो ये बहुत ही काम का ऑप्शन है। अगर आपके पास एक ही कलर की पिक्चर है और आप दूसरे दूसरे कलर में उसको सेव करना चाहते हो तो इस बटन पर बस क्लिक करिए, वो पिक्चर उस कलर में हो जाएगी। इसी में जो है मोर वेरिएंट का ऑप्शन है। अगर आप जो है इनमें से कोई जो पहले से वेरिएंट दिए गए इनमें से कोई वेरिएंट पसंद नहीं है तो आप जो है इसमें से दूसरे वेरिएंट पे क्लिक करके उस वेरिएंट के जैसा बना सकते हो। बस आपको उस पर क्लिक कर देना है, वो बन जाएगा। ठीक है, इतना समझ में आया। सेट ट्रांसपेरेंटी कलर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करोगे तो ये जो है इस पर क्लिक कर दोगे तो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, वो कलर जो है गायब हो गया है, अभी देख सकते हो। ठीक है, अभी कंट्रोल जेड मैं करता हूँ, देखिए कुछ इस तरीके से कलर था। यहाँ पर आने के बाद सेट ट्रांसपेरेंटी कलर पे क्लिक किया मैंने, जो मुझे कलर गायब करना है मैं उस पर बस इस तरीके से क्लिक करूँगा तो देखिए आउटसाइड में पूरा कलर जो है अच्छे से गायब नहीं हुआ है लेकिन फिर भी गायब हो गया है। तो इस बटन का इस्तेमाल भी आपने करना सीख लिया होगा। वहीं पर ये अगला बटन है कंप्रेस पिक्चर का। इस बटन पे क्लिक करके आप जो है जो भी पिक्चर को सेलेक्ट करे रहोगे वो उसका जो है साइज़ कंप्रेस हो जाएगा। तो जैसे ही मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ इसके बाद पिक्चर कंप्रेस पिक्चर पे क्लिक करूँगा, यहाँ पर जो है अप्लाई टू सेलेक्टेड पिक्चर पे आपको क्लिक कर देना है इस तरीके से। और आप चाहो तो ऑप्शन पे क्लिक करके और भी सेटिंग दी गई है। और देखिए यहाँ पर जो है delete crop cropped area of picture, इसका मतलब ये है कि जब आप इस पिक्चर में और भी बहुत सारी चीज़ें आई हैं अगर उसको क्रॉप कर देते हो और यहाँ से जो है कंप्रेस करते हो तो जो क्रॉप एरिया रहेगा वो हट जाएगा। ठीक है, तो इसके बाद आप ओके करोगे तो ये पिक्चर आपकी जो है एक्चुअल साइज़ में आ जाएगी, जितनी बड़ी आप क्रॉप रख करे रहोगे। तो यहाँ से कंप्रेस पिक्चर कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर है चेंज पिक्चर का ऑप्शन है, तो मैं जो है यहाँ पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से आपको जो है इस पिक्चर को लेना है जिसको आप चेंज करना चाहते हो। तो यहाँ से कोई एक पिक्चर ले लेते हैं, मैं इसी को ले लेता हूँ। इंसर्ट बटन पर क्लिक करना है इसके बाद आपको, तो देखोगे अब जो है हमारी पिक्चर जो है चेंज हो चुकी है।
रीसेट पिक्चर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप जो है इस पिक्चर को रीसेट कर सकते हो, यानी इसके एक्चुअल साइज़ में। इसका एक्चुअल साइज़ इतना ही बड़ा है, जबकि जो है हमने पहले से जो पिक्चर ली थी उसका साइज़ छोटा था, इसकी वजह से ये पिक्चर छोटी आई थी। अब जो है इसका रीसेट पिक्चर हो चुका है, यानी जो जितने में इस पिक्चर में जितने साइज़ में ये पिक्चर थी उतना साइज़ जो है इसका ऑटोमेटिक हो गया है। तो इसको हम जो है इस नोड, ये जो नोड बना है इससे जो है इस तरीके से छोटा कर लेंगे, ये छोटा हो जाएगी। तो यहाँ से ये जो सारे बटन्स है, इन बटन का इस्तेमाल करना आपको समझ में आ गया होगा। देखिए अभी मैं अगर इस पिक्चर को इधर लेके जाना चाहूँ तो ये जा नहीं रही है, सिर्फ और सिर्फ यहीं पर है, ठीक है। और छोटा भी कर रहा हूँ तो ये नीचे की साइड में होकर के लेकिन कोने में चली जा रही है, बड़ा कर रहा हूँ फिर भी कोने में ही जा रही है। तो इसका क्या मतलब है, अब मुझे इस पिक्चर को यहाँ लेके जाना था, ये जा ही नहीं रही है। तो इस कंडीशन में क्या होगा कि आपको इसको सेलेक्ट करना है। का, काफ़ी सारे लोग क्या करेंगे, बाहर क्लिक कर देते हैं और फॉर्मेट टैब गायब कर देते हैं। आपको ऐसा नहीं करना, आपको इसको सेलेक्ट करना है। इसके बाद जो है टेक्स्ट रैपिंग का ये जो बटन है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक बटन मिलेगा इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, इसको क्लिक कर देना। अब जो है आप इसको कहीं पर भी ले जा सकते हो आराम से, माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करके कहीं पर भी ले जा सकते हो, उसको छोटा बड़ा भी आसानी से कर सकते हो। ये चीज़ आपको समझ लेनी है, ठीक है। अब जो है यहाँ पर देखिए ये बटन हो गए हैं सबके सब। यहाँ पर ये जो दिए गए हैं पिक्चर स्टाइल, तो आप अपनी पिक्चर को किस स्टाइल में रखना चाहते हो, यहाँ से कुछ पहले से बने बनाए स्टाइल मिल जाते हैं, आप यहाँ से स्टाइल कन्वर्ट कर सकते हो या यानी स्टाइल में बदल सकते हो। देखिए जिस पर भी आप जो है माउस लेकर जाओगे वो उस स्टाइल में आपका जो है पिक्चर हो जाएगा। ये हर पिक्चर पे अप्लाई होगा, ये आपको ध्यान देना है। कुछ इस तरीके से करना था, ऐसे करना था, वैसे करना था, ठीक है। तो यहाँ से जो है आप अपनी पिक्चर का स्टाइल चूज कर लीजिए, कोई भी स्टाइल चूज कर लीजिए, सारे के सारे, बस आप क्लिक करोगे माउस को वो हो जाएगा। देखिए हम जो है यहाँ से इस स्टाइल को ले लेते हैं। तो यहाँ से मैंने इस स्टाइल को ले लिया है, अभी मैंने इस पर क्लिक कर दिया, वो इस स्टाइल में आ गया है। दोबारा से अगर आप इसे चेंज करना चाहो तो आप उस स्टाइल पे क्लिक करोगे वो वैसा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको पिक्चर स्टाइल भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं पिक्चर शेप के बारे में। तो ये देखिए ये शेप, ये जो हमारी पिक्चर है वो शेप में है। अगर आप इस शेप को चेंज करना चाहते हो तो पिक्चर शेप पे क्लिक करिए। यहाँ से अलग अलग शेप दिए गए हैं, आप कोई भी एक शेप इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए, आप देखोगे आप की जो पिक्चर है उस शेप में आ जाएगी, ठीक है। इतना समझ में आया आपको। नेक्स्ट यहाँ है पिक्चर का बॉर्डर। ये जो पिक्चर का बॉर्डर है इसका अगर आप कलर वगैरह चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हो। अभी वाइट में है, अगर आप यहाँ से जाओ तो दूसरे कलर में यहाँ से चेंज कर सकते हो। देखिए यहाँ पर जाने के बाद अलग अलग कलर दिए गए हैं, सभी पर क्लिक करके आप अलग अलग कलर में जो है इसको चेंज कर सकते हो। ये चीज़ करने के बाद यही पिक्चर बॉर्डर में और भी चीज़ें दी गई हैं। अगर आपको इसमें से कलर नहीं पसंद आता है तो आप मोर आउटलाइन कलर पर क्लिक करके और भी बहुत सारे कलर दिए गए हैं, इनमें से कलर ले लीजिए, या फिर जो है आप जो है अगर इन्हीं में से पसंद आ जाता है तो उसको इस्तेमाल कर लीजिए। इसी के ठीक नीचे है वेट का।
अगर आप जो है अपनी पिक्चर की आउटलाइन का जो विड्थ है यानी वेट है, जो उसकी मोटाई चौड़ाई उसको कम करना चाहते हो तो आप यहाँ से बड़ी आसानी से उसको कम कर सकते हो। देखिए कम ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। इसी में जो है नीचे की साइड में ये जो दसेस का ऑप्शन है, यानी आप जो है अपनी आउटलाइन को कुछ इस स्टाइल में जो है बदल सकते हो। यहाँ पर काफ़ी सारे स्टाइल दिए गए हैं। ये देखिए इसमें अप्लाई नहीं हो रहा है, लेकिन मैं आपको अप्लाई करके दिखाता हूँ। कोई दूसरी पिक्चर हम जो है इंसर्ट पे जा करके ले लेते हैं। आ, यहाँ से जो है हम इस पिक्चर को ले लेते हैं, ठीक है, इसी पिक्चर को ले लेते हैं। इसको जो है text wrapping in front of text कर देते हैं। इस पिक्चर में ये जो नोड बने हैं इस नोड को जो है इस तरीके से आप नीचे साइड में कर सकते हो और इसे उठा करके यहाँ पर लेके चले आइए, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले तो मैं यहाँ पर मैंने आपको बॉर्डर लगाना बताया ही दिया है। इस यहाँ पर जा करके आप बॉर्डर लगा लीजिए इस तरीके से। हमको जो समझना था वो ये है दसेस वाला। दसेस वाला देखिए अब इसमें अप्लाई हो जाएगा। देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए आउटलाइन जो है हमारी कुछ इस तरीके से स्टाइल में आ चुकी है, ठीक है। बस इस पर क्लिक कर दीजिए आप, वैसी आउटलाइन बन जाएगी। इसमें क्यों नहीं अप्लाई हुआ, क्योंकि हमने यहाँ से डायरेक्ट ये जो है थोड़ा मोटा ले लिया था पिक्चर में, इसकी वजह से। अगर हम इस तरीके से बॉर्डर लगाएंगे तो ये जो है दसेस काम करेगा। अगर मुझे जो है आउटलाइन नहीं चाहिए तो मैं जो है ये जो हमको बटन दिया है इस बटन पे क्लिक कर दूंगा, बिल्कुल भी आउटलाइन गायब हो जाएगी। इसी तरीके से इसमें जा कर के नो आउटलाइन कर दूंगा, आउटलाइन गायब हो जाएगी। इतना समझ में आया आपको। अब बात करते हैं पिक्चर इफेक्ट के बारे में। तो जैसे मैं इस पिक्चर को सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर जाने के बाद देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे जो है प्रीसेट दिए गए हैं, शैडो दी गई है। आपने देखा होगा पिक्चर में शैडो वगैरह होती है। देखिए इस तरीके से करने के बाद शैडो पीछे आ रहा है, देखिए, ठीक है। तो शैडो वगैरह बनाना, पिक्चर को थ्री डी में बनाना, ये देखिए पिक्चर को थ्री डी में बनाना, या फिर आप टेक्स्ट वगैरह भी थ्री डी में बना पाओगे जो हम आगे सीखेंगे, ठीक है, वर्ड आर्ट में। देखिए हमारी पिक्चर जो है थ्री डी में आ जाएगी। इसी तरीके से सॉफ्ट एज में आ जाकर कि आप अपनी पिक्चर को थोड़ा सॉफ्ट एज कर सकते हो, कितना करना चाहते हो कितना कम, ग्लो करना चाहते हो तो आपकी पिक्चर थोड़ी ग्लो होगी। तो बहुत सारे फंक्शन दिए गए हैं, इनमें आप बारी बारी से चेक कर लीजिए, आपको जो पसंद आता है उसे आप इस्तेमाल कर लीजिए, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। अब बात करते हैं पोजीशन के बारे में। तो पोजीशन बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपनी पिक्चर की पोजीशन तय कर सकते हो कि भैया ये किधर रहेगी, लेफ्ट में रहेगी, राइट में रहेगी, ऊपर में रहेगी या फिर नीचे रहेगी। वैसे आप माउस से भी उठा करके इस तरीके से रख सकते हो, लेकिन बात आ रही है इन फंक्शन से बात करने की, तो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। देखिए पोजीशन पे क्लिक करिए, ये देखिए है लेफ्ट साइड में, तो लेफ्ट साइड में चला गया। ये देखिए सेंटर में है, सेंटर में आ जाएगा। ये देखिए राइट साइड में है, राइट साइड में चला गया। मिडिल में करना हो तो मिडिल में आ गया। अभी मैं थोड़ा सा पेज को करता हूँ, देखिए ये मिडिल में आ गया, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप जो है इस साइड में लेकर आना चाहते हो, मैं थोड़ा सा पेज को छोटा कर लेता हूँ, तब आपको अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। पेज को करते हैं थोड़ा सा छोटा और, और भी छोटा, तो आपकी ये देखिए हो गया।
अब जो है हम यहाँ पर जाते हैं पोजीशन पे, देखिए इस इस साइड में आ गया, ये इधर आ गया, बीच में आ गया, इधर आ गया, इधर आ गया। तो इन बटन्स का इस्तेमाल करके आप अपनी पिक्चर को जो है पोजीशन दे सकते हो, किस पोजीशन में आपकी पिक्चर रहेगी, किस साइड में रहेगी, ठीक है। तो हम इस साइड क्लिक कर देते हैं। अब बात करते हैं ब्रिंग टू फ्रंट और सेंड टू बैक और टेक्स्ट रैपिंग के बारे में, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा करते हैं बड़ा। बड़ा करने के बाद अब देखिए यहाँ पर जो है हमारी एक पिक्चर ये है, एक पिक्चर ये है। कभी कभार हमको क्या होता है कि एक से ज़्यादा पिक्चर को सेलेक्ट करना होता है, कई पिक्चर को इस्तेमाल करना होता है और हमको ये सेट करना होता है कौन सी पिक्चर ऊपर रहेगी, कौन सी पिक्चर नीचे रहेगी। जैसे ये पिक्चर देखिए अभी ऊपर है, ये नीचे है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये पिक्चर नीचे रहे, ये ऊपर रहे। तो इस कंडीशन में ये बटन काम करता है। देखिए फ्रंट, ब्रिंग टू फ्रंट, तो हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे जिसको हमको ऊपर लेके आना है, इस पर क्लिक कर देंगे, ब्रिंग टू फ्रंट आ जाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए कई सारी पिक्चर हैं, मैं यहाँ पर और भी पिक्चर इंसर्ट करके आपको दिखाता हूँ, तब आपको अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। यहाँ से मैं जो है आ, इन पिक्चर को, इसको और इसको ले लेता हूँ समझाने के लिए। तीन पिक्चर मैंने ले ली, इंसर्ट करा लिया। ये जो है सभी को यहाँ से text wrapping in front of text कर लेंगे तो वो सही से आ जाएंगे ऊपर की साइड में, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो है सबसे नीचे पेन है, उसके ऊपर ये लोगो है, इसके ऊपर कंप्यूटर है, इसके बाद ये कंप्यूटर है, इसके बाद ये है। तो हम एक एक करके ऊपर लाएंगे। तो यहाँ पर जो है इसीलिए हमने इतनी सारी फाइल को जो है लिया है ताकि मैं ये फंक्शन आपको समझा सकूँ। ब्रिंग फॉरवर्ड का मतलब एक एक करके ऊपर आएगा। देखिए अभी इस कंप्यूटर के ऊपर है लेकिन इसके ऊपर नहीं है। फिर से जो मैं अगर जो है यहाँ पर क्लिक करके ब्रिंग फॉरवर्ड कर देता हूँ तो देखिए एक के ऊपर अभी आया है लेकिन इसके ऊपर नहीं है, ठीक है। फिर से जो मैं है इसको जो है ब्रिंग फॉरवर्ड करता हूँ तो एक के ऊपर, मतलब एक एक ऊपर ले जाने के लिए जो है हम लोग ब्रिंग फॉरवर्ड बटन का इस्तेमाल करते हैं। और ब्रिंग टू फ्रंट मतलब एक ही बार में फ्रंट पे आ जाएगा। देखिए मैं जैसे पेंसिल वाले पेन वाले को सेलेक्ट करता हूँ, इस पर क्लिक करूँगा, ब्रिंग फॉरवर्ड फ्रंट एक ही बार में आ जाएगा, ठीक है। अगर एक ही बार में आपको कोई चीज़ फ्रंट पे लानी है सामने, तो आप जो है ब्रिंग टू फ्रंट पे क्लिक करोगे। अगर एक एक करके लानी है तो इस पर क्लिक करोगे। और bring in front of text, यानी कि कोई टेक्स्ट लिखे हो उसके साथ जो है इसके ऊपर इसको लाना चाहते हो तब ये काम करेगा तीसरा वाला बटन। इसको भी मैं आपको समझा देता हूँ तीसरा वाला, कोई कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए, वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा चलेगा। देखिए ये जो बटन है इसको समझाने के लिए मैंने ये कार्यक्रम आप सभी के सामने किया है। देखिए ये जो मेरा इमेज है यानी फ़ोटो है वो टेक्स्ट के नीचे है और टेक्स्ट ऊपर है, और मैं चाहता हूँ कि हमारा इमेज ऊपर आ जाए, तब जो है हम इस बटन का इस्तेमाल करेंगे bring in front of text, यानी इसको ऊपर लाने के लिए हम इस पर क्लिक कर देंगे। देखिए हमारा इमेज जो है ऊपर आ गया है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, इनमें सारी की सारी चीज़ें यही सेम चीज़ जो है हमारे इसमें भी मिलती है, send to back, send backward, send behind the text. जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो बिहाइंड the text चला जाएगा, यानी टेक्स्ट के पीछे। और अगर मैं जो है सेंड बैकवर्ड करूँगा तो एक एक करके जैसे हम लोग ऊपर आ रहे थे ठीक उसी तरीके से अगर मैं सेंड बैकवर्ड करता हूँ तो एक एक करके पीछे आएगा। चलिए मैं वो भी आपको समझा देता हूँ, कोई कन्फ्यूजन नहीं रहनी चाहिए। मैं यहाँ से कंट्रोल जेड करता हूँ, सारी चीज़ें वापस लाते हैं इस तरीके से।
अभी देखिए ये जो है ये वाला एफ सिक्स जो बटन है फंक्शन की, इसको मैं जो है एक एक करके पीछे लेके जाना चाहता हूँ, तो मैं सेंड बैकवर्ड का बटन क्लिक करूँगा। देखिए एक एक करके पीछे आया, अभी ये इसके पीछे आया, देखिए इसके पीछे चला गया ना। अभी जो है फिर से मैं इस पर क्लिक करूँगा और सेंड बैकवर्ड करूँगा तो अब जो है ये वर्ड के पीछे चला गया है, वर्ड वाला लोगो जो है इस पर क्लिक करूँगा फिर से एक पीछे, तो ये इसके भी पीछे चला गया है। फिर एक बार करूँगा वर्ड पीछे तो सबसे पीछे चला गया। अभी देखिए ये सबसे पीछे है, ठीक है। अगर एक ही बार में आप इसे जो है पीछे लाना चाहते हो तो कैसे करोगे, मैं इसे वापस फ्रंट पे ला लेता हूँ। जैसे एक एक करके लाना है तो आप पीछे लेके जाना है तो आप सेंड बैकवर्ड का इस्तेमाल करोगे, लेकिन एक ही बार में ले जाना है तो सेंड बैक सेंड बैकवर्ड कर दोगे तो एक ही बार में पीछे चला जाएगा। तो इतना फंडा जो है ये सब जो मैंने कार्यक्रम तैयार किया था ये आप सभी को समझाने के लिए किया था, जो इतना लेट हो रहा है, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो चीज़ें मैं आपको समझाऊँ वो आपको अच्छे समझ में आए। अब बात करते हैं इन सभी के बारे में, ठीक है। In the line with text, ये जो है हमारे जब हम कोई डॉक्यूमेंट तैयार करेंगे उसमें ये सब चीज़ें काम करता है। कैसे करता है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो इससे करते हैं कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट और यहाँ पर करते हैं डिलीट। यहाँ पर मैंने आपको एक फार्मूला बताया था रैंड कमांड का, जो कि हमको टेक्स्ट जनरेटर में सुविधा देता है, यानी कि ऑटोमेटिक टेक्स्ट जो है हमको ला करके दे देता है। इस तरीके का मतलब ये टेक्स्ट लाने के बाद जो है हम लोग यहाँ से थोड़ा सा बड़ा करते हैं, इसको थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं। अब यहाँ पर समझाने में आपको अच्छा आसानी होगी, ठीक है। यहाँ पर मैं जो है कोई इंसर्ट पर जा करके कोई पिक्चर को ले लेता हूँ। सबसे पहले पिक्चर हमने ले ली। पिक्चर आने के बाद हम जो है ये कॉर्नर जो दिया है इससे छोटा भी कर सकते हैं। देखिए छोटा हो गया, लेकिन अभी मैं इसको इधर उधर लेके जाऊँगा तो ये देखिए नहीं जा रहा है, ठीक है। इस कंडीशन में आप जो है फॉर्मेट टैब में ओपन करिए। अगर ये फॉर्मेट टैब बाहर क्लिक करने से गायब हो गया है तो फिर ये जो है इमेज पे क्लिक करिए। इसके बाद जो है टेक्स्ट रैपिंग पे जाइए और सबसे पहले तो मैं आपको यही समझा देता हूँ, इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट। जब आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपका ये जो इमेज है वो टेक्स्ट के ऊपर आ जाएगा, फ्रंट पे आ जाएगा, ठीक है। अभी आप इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हो। ये हमारे आ, जो है पेज के ऊपर आ गया है, ये जो हमारा टेक्स्ट है इसके भी ऊपर आ गया है, पेज के भी ऊपर आ गया, ठीक है। अब जो है हमारा ये तो हो गया इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, हमने पिक्चर भी ले ली। इसी के अंदर और भी बहुत सारे बटन हैं, जैसे इन लाइन विथ टेक्स्ट। अगर मैं लाइन के सेंटर में लेके आना चाहता हूँ, जैसे देखिए लाइन ऊपर भी रहेगी, लाइन नीचे भी रहेगी, बीच में हमारा जो है इमेज रहेगा। कभी कभार हमें ऐसी ज़रूरत पड़ जाती है तो हम इस तरह से क्लिक कर देंगे और इसको जो है इस तरीके से लेकर आएंगे नीचे, तो देखिए ऊपर भी लाइन है, नीचे भी लाइन है, बीच में हमारा जो है इमेज है। ये समझ में आया आपको। इसी तरीके से जो है स्क्वायर है, स्क्वायर पे क्लिक कर दोगे तो बिल्कुल स्क्वायर में आपका इमेज रहेगा और अगल बगल में पूरा जो है टेक्स्ट रहेगा। इसी तरीके से जो है टाइट है, टाइट पे क्लिक कर दोगे तो देखिए जो ऊपर का, अभी मैं आपको थोड़ा सा बैक करता हूँ, यहाँ पर आप ध्यान ध्यान दीजिएगा कि बिल्कुल इसके नज़दीक नज़दीक जो है हमारे टेक्स्ट रहेंगे, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर करता हूँ टाइट तो देखिए यहाँ पर एडजस्ट हो गया, बिल्कुल इसके पास जो है टेक्स्ट आ गए हैं। ये इसलिए नहीं आया है क्योंकि यहाँ पर जो है एक पैराग्राफ है। मैं जैसे इसको पैराग्राफ को डिलीट करूँगा, देखो ये टेक्स्ट जो है इसके सट गया है। तो यानी कि जो हमारी इमेज है उसके आसपास जो है अगर जो है हम इस बटन पे क्लिक करके ये जो हमारा टाइट है इसको क्लिक कर देंगे तो उसके अगल बगल में जो है टेक्स्ट एकदम बिल्कुल सटे सटे से हो जाएंगे, एकदम लगे लगे से, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको। इसके बाद जो है बिहाइंड the text, इस पर क्लिक कर दोगे तो ये टेक्स्ट के पीछे चला जाएगा, टेक्स्ट इसके ऊपर आ जाएंगे। इसके बाद जो है इसमें है इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है कि टेक्स्ट के ऊपर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो है टॉप एंड बॉटम, ये इस पर क्लिक कर दोगे तो टॉप और बॉटम में जो है टेक्स्ट आ जाएगा और इसके बाद जो है बीच में आपकी इमेज रहेगी। इस तरीके से देखिए इसको आप ऊपर नीचे भी करेंगे, टॉप एंड बॉटम में आपका टेक्स्ट रहेगा। अब जो है इसी में एक और बटन है थ्रू का, इस पर क्लिक करोगे तो आपका टेक्स्ट जो है कुछ इस तरीके से इसके अगल बगल में हो जाएगा। नेक्स्ट बटन की बात करें तो ये देखिए एडिट रैप पॉइंट है। आप जो है इस पर क्लिक करने के बाद ये जो नोड बन जाएंगे, देखिए ब्लैक ब्लैक कलर के बन गए हैं। आप चाहो तो ये टेक्स्ट को और नज़दीक कर सकते हो। देखिए मैं यहाँ पर लेकर गया और यहाँ पर ले जाने के बाद कुछ इस तरीके से कर दूंगा, देखिए टेक्स्ट बिल्कुल टेढ़ा हो गया है, अंदर चला गया है। लेकिन मैं इधर लेके जाऊँगा तो टेक्स्ट इस तरीके से हो जाएगा और इस यहाँ से करने के बाद मैं इधर कर देता हूँ तो देखिए इस तरीके से कुछ बन जाएगा, ठीक है। तो इस बटन का भी आपने जो है एडिट रैप पॉइंट का भी इस्तेमाल कर लिया है। अगर आप मोर लेआउट पे क्लिक करोगे तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर मैं इन्हीं के बारे में बताने लगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो ये उतनी काम की हमारी चीज़ें नहीं है, जो काम की चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी है। बात करते हैं अलाइनमेंट के बारे में, तो चलिए इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। इसको करते हैं सभी चीज़ों कंट्रोल जेड। अलाइनमेंट पे क्लिक करके आप जो है अपनी ये जो पिक्चर है उसको अलाइन कर सकते हो। जैसे मैं लेफ्ट में अलाइन कर देता हूँ तो लेफ्ट में ही तो है ही है, सेंटर में कर दूंगा तो देखिए सेंटर में आ जाएगा, राइट साइड में कर दूंगा तो राइट साइड में आ जाएगा, टॉप पे कर दूंगा तो टॉप पे चला जाएगा। ये अलाइनमेंट आप देख रहे हो कि ये जो रूलर है उसके सीध में है और ये जो रूलर है इसके सीध में अलाइनमेंट हो रहा है, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आप बॉटम में कर दोगे तो बिल्कुल नीचे की साइड में देखोगे अलाइनमेंट हो गया है, ये इसके साइड में और इसके साइड में। यानी पेज में अगर जो है आप अपनी पिक्चर को अलाइनमेंट करना चाहते हो टॉप पे, बॉटम में, राइट लेफ्ट में, तो इस बटन का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। अगर आप जो है नीचे की साइड में देखोगे तो ये दिया है अलाइन टू पेज। अभी देखिए ये मार्जिन के हिसाब से अलाइन हुआ है, लेकिन अगर आप जो है अलाइन टू पेज कर देते हो तो आप देखोगे कि आपका ये जो है अलाइन पेज के हिसाब से होगा। अभी मैं जो है राइट साइड में क्लिक करता हूँ तो देखोगे राइट साइड में चला गया है बिल्कुल, और ऊपर टॉप में कर देता हूँ तो देखिए टॉप में बिल्कुल यहाँ पर जो है इसके अंदर चला गया है। यानी अब जो है हमारा मार्जिन के हिसाब से अलाइन नहीं हो रहा है बल्कि पेज के हिसाब से अलाइन हो रहा है। तो ये दोनों में आपने फ़र्क समझ लिया होगा। इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ से जो है टॉप पे कर देते हैं तो बिल्कुल सही हो जाएगा।
अलाइन टू मार्जिन और यहाँ से जो है राइट, ठीक है। ये चीज़ें हमारी मार्जिन के हिसाब से हो गई हैं। इसी के नीचे है व्यू ग्रिड लाइन का ऑप्शन है, तो आप इस पर क्लिक करके ग्रिड लाइन कुछ इस तरीके से अपने पेज में जो है दिखा सकते हो। नेक्स्ट हमारा है इसी के नीचे है गो ग्रिड लाइन सेटिंग में, तो यहाँ से आप अपनी ग्रिड लाइन की सेटिंग को चेंज कर सकते हो कि ये जो है ग्रिड लाइन की सेटिंग में मतलब कितना स्पेस चाहिए, ये स्पेसिंग है। और यहाँ से जो है इसकी मार्जिन को भी तय कर सकते हो और display grid line on screen की भी सेटिंग यहाँ से कर सकते हो, जो कि उतने काम की नहीं हमारी है, इसको भी हम लोग जो है हटा देते हैं। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो है हम लोग ग्रिड लाइन को यहाँ से डिसेबल करते हैं। अलाइन के बारे में हम लोग जो है सीख चुके हैं, यानी इन सभी बटन्स के बारे में हमने सीख लिया है। इसी के नीचे देखिए एक बटन है ग्रुप का, तो ये बटन जो है इमेज में उतना काम नहीं करता है, ये शेप में ज़्यादातर काम करेगा। जब हम लोग जो है इंसर्ट वाले में ये जो शेप वाला बटन सीखेंगे तब जो है हम यहाँ पर ये जो ग्रुप है इसको सीखेंगे। उसके नीचे एक है रोटेट का, इस बटन का इस्तेमाल करके आप अपने इमेज को रोटेट कर सकते हो। देखिए रोटेट यानी घुमाने का तरीका ये भी है कि आपको यहाँ पर भी नहीं जाना पड़ेगा, यहाँ पर भी आप जब इमेज को सेलेक्ट करोगे तो देखोगे ऊपर की साइड में ये इस तरीके से एक डंडी सा बना रहेगा। इस डंडी पर जैसे ही आप अपने माउस पॉइंटर को लेके जाओगे तो आपका माउस पॉइंटर कुछ इस तरीके से घुमावदार बन जाएगा। बस आपको माउस का लेफ्ट बटन दबाना है और इसको आप घुमा सकते हो कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये भी तरीका है घुमाने का है। और दूसरा तरीका ये है कि रोटेट पे जाइए, यहाँ से जिस भी पोजीशन में आपको घुमाना है बिल्कुल उस पोजीशन में घुमा लीजिए। जैसे जैसे आप इस पर क्लिक करोगे उस पोजीशन में अपने आप इमेज घूमेगी। तो यहाँ से रोटेशन बटन भी आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं ये जो बटन दिया है वो क्रॉप का बटन है। इस बटन को इस्तेमाल करके आप जो है कोई भी पिक्चर को क्रॉप कर सकते हो। सबसे पहले तो मैं इसको करता हूँ कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट। एक लेते हैं नई पिक्चर जिसको मैं क्रॉप करके आपको समझा पाऊँ अच्छे से, इसी को ले लेते हैं। ये देखिए हमारी पिक्चर आ चुकी है। मैंने आपको बताया है कि जब पिक्चर लेनी है तो इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट करना है, तभी आप जो इसको छोटा बड़ा अच्छे से कर पाओगे और इसको यहाँ वहाँ मूव कर पाओगे। ये हमारी पिक्चर है। इस पिक्चर में जो है हम लोग क्रॉप करेंगे, यानी हमको जो ये बीच बीच का पार्ट है सिर्फ वही चाहिए, ये बगल का पार्ट सब कट करना है। तो हम क्रॉप बटन पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके से काले काले हैंडल बन जाएंगे। तो हम जो है यहाँ पर हैंडल पर लेकर आएंगे, कुछ माउस हमारा इस तरीके से बन जाएगा। माउस का लेफ्ट बटन दबाएंगे और इस तरीके से ला करके जितना हमको क्रॉप करना है छोड़ देंगे। इसी तरीके से हम लोग इधर भी आएंगे, इधर भी ला करके इस तरीके से छोड़ देंगे। ऊपर की साइड में भी हम हैंडल बनाएंगे और यहाँ से ला करके इस तरीके से जितना हमको क्रॉप करना है छोड़ देंगे और सेम काम हम लोग नीचे से भी करेंगे। इतना कुछ हो जाने के बाद आप बाहर भी क्लिक कर सकते हो या फिर इसी पे भी क्लिक कर दोगे तो ये देखिए हमारी पिक्चर क्रॉप हो चुकी है। इसी तरीके से आप कोई भी पिक्चर को क्रॉप कर सकते हो। इसी के बगल में ये जो साइज़ का बटन है, इस बटन का इस्तेमाल करके आप अपनी पिक्चर का साइज़ कम या ज़्यादा कर सकते हो। जैसे कि मैं देखिए कम कर रहा हूँ तो यहाँ पर देखिए ये कम हो गया है और ज़्यादा कर रहा हूँ तो ज़्यादा हो गया। आप माउस से भी कम ज़्यादा कर सकते हो या फिर यहाँ से भी आप जो है कम ज़्यादा कर सकते हो। बिल्कुल हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों एक तरफ से, हाइट और विड्थ दोनों एक साइज़ में जो है कम या ज़्यादा होंगी। तो दोस्तों यहाँ से हमने जो है पिक्चर को इंसर्ट करने के बाद जो फॉर्मेट टैब ओपन होता है उसके बारे में भी कंप्लीट जानकारी सीख ली है। तो लाइक तो यार बनता है, अगर आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक आप कर दीजिए। चलिए हम लोग जो है इंसर्ट वाले में जो है आप क्लिप आर्ट बटन के बारे में बात करते हैं। दोस्तों क्लिप आर्ट बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने डॉक्यूमेंट में क्लिप आर्ट को जो है इंसर्ट करा सकते हो। यहाँ पर बहुत सारे क्लिप आर्ट होते हैं, जैसे कि आप जो है जब क्लिप आर्ट पे क्लिक करोगे तो क्लिप आर्ट का जो है राइट साइड में एक बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो भी क्लिप आर्ट चाहिए वो यहाँ पर आपको जो है सिर्फ सर्च करना होता है। लिख करके सर्च करिए और यहाँ पर जो है लिखने के बाद ओके करिए या फिर इंटर बटन दबा दोगे, यस पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देखेंगे कि उससे रिलेटेड यहाँ पर जो है इस तरीके से बहुत सारे कंप्यूटर से रिलेटेड क्लिप आर्ट आ जाएंगे। जो भी क्लिप आर्ट आपको पसंद है उस पर बस क्लिक करिए, देखेंगे कि वो क्लिप आर्ट यहाँ पर आ जाएगा। इस क्लिप आर्ट को सेलेक्ट करिए, टेक्स्ट वेपिंग मैंने बताया है, इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर लीजिए। अब जो है इसको आप कहीं पर भी रख सकते हो। यही नहीं और भी बहुत सारे क्लिप आर्ट इसके अंदर आपको दिखाई देंगे। आपको क्या करना है, ऑर्गेनाइज जो क्लिप लिखा हुआ है नीचे की साइड में, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है यहाँ पर काफ़ी सारी जो है कलेक्शन की लिस्ट दी गई है, आप किसी पर भी डबल क्लिक करिए, उससे रिलेटेड जो है सभी की सभी मिल जाएंगी। जैसे एकेडमिक हुआ, agriculture, animal, arts, auto shop, background, building, business, ये सारे के सारे जो है क्लिप आर्ट्स, फुट वगैरह के सब के बहुत सारे क्लिप आर्ट है। तो क्लिप आर्ट बटन का इस्तेमाल करके आप अपने डॉक्यूमेंट में कोई भी क्लिप आर्ट को इंसर्ट करा सकते हो। जैसे कि मैंने बता दिया है कैसे क्लिप आर्ट इंसर्ट कराना है। बस क्लिप आर्ट को सर्च करिए, जो भी इंसर्ट कराना है उस पर क्लिक करिए, वो इस तरीके से आ जाएगा। आप यहाँ पर देखोगे जब क्लिप आर्ट पे भी सेलेक्ट हुआ है तो वही फॉर्मेट टैब ओपन हुआ है जो कोई फ़ोटो को सेलेक्ट करने पे ओपन होता था। तो इन सभी के बारे में आपको पता ही चल गया होगा। यहाँ से इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर लीजिए, इसको छोटा बड़ा करना हो तो ये जो हैंडल दिए गए हैं इन्हीं हैंडल्स का इस्तेमाल करके आप इसे छोटा बड़ा कर सकते हो। अगर आप जो है इसे घुमाना चाहते हो तो देखोगे जब आप इसे कोई भी क्लिप आर्ट को सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पर एक डंडी सा बनकर आएगा। जब डंडी पर आप इस तरह से ले जाओगे तो आपका कर्सर माउस पॉइंटर जो है कुछ इस तरीके से हो जाएगा। आप इस पर क्लिक करके इस तरीके से घुमा सकते हो। यही नहीं, यहाँ पर और भी चीज़ें दी गई हैं, जैसे क्रॉप करना, इसकी हाइट विड्थ बढ़ाना, मतलब सेम चीज़ें वो हमारी पिक्चर वाली सबके सब यहाँ पर क्लिप आर्ट में भी मिल जाती हैं, जो कि मैंने बता ही दिया है। चलिए जो है अब बात कर लेते हैं यहाँ पर शेप वाले की, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए शेप्स वाले बटन का इस्तेमाल करके हम जो है अपने डॉक्यूमेंट में अनेकों तरह के जो है शेप्स इंसर्ट करा सकते हैं। ये शेप्स का इस्तेमाल करके हम अपने ms word में जो है बहुत ही अच्छे अच्छे डिज़ाइन, लोगो वगैरह बना सकते हैं, जो कि आगे आने वाली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसका जो है डिज़ाइन इन शेप्स के इस्तेमाल करके बना सकते हो, कैसे जो है कोई लोगो बना सकते हो। फिलहाल हम लोग बात करते हैं इन्हें कैसे अपने डॉक्यूमेंट में लाया जाता है, कैसे इस्तेमाल किया जाता है। देखिए जो भी शेप्स आपको इसमें से पसंद है आप जो शेप्स पे इस तरीके से क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद देखोगे माउस कुछ इस तरीके से आपका जो है माउस पॉइंटर बन जाता है प्लस के जैसा। अब जो है माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करिए और इसको इस तरीके से ड्रैग करिए, मतलब खींचिए।
खींचने के बाद जब आप छोड़ोगे तो देखोगे वो आपका शेप्स इस तरीके से बन जाएगा। अब आप यहाँ पर देखोगे जब शेप्स बना लिया हमने तो अलग फॉर्मेटिंग यहाँ पर खुली है, यहाँ पर देख सकते हो। यानी कि जो हम लोग पिक्चर सेलेक्ट करते थे वो फॉर्मेटिंग अलग थी और ये फॉर्मेटिंग थोड़ी अलग है। बाकी कुछ चीज़ें उसमें मिलती हैं लेकिन कुछ चीज़ें इसमें अलग हैं, तो इनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। फिलहाल हमने शेप्स बना लिया है, बाहर क्लिक करेंगे तो देखिए शेप्स, ये जो फॉर्मेट है वो गायब हो गया है। जब हम शेप्स को सेलेक्ट करेंगे तो वो आ जाएगा। इसी तरीके से अगर आप इंसर्ट पे जा करके दोबारा से कोई और शेप्स लेना चाहते हो तो वो आप शेप्स यहाँ पर ले सकते हो। जैसे कि मैं ये ले लेता हूँ तो देखिए ये इस तरीके से शेप बन के आ जाएगा, ठीक है। और अगर कोई और शेप लेना हो, फिर से हम लोग चलते हैं इंसर्ट पे, कोई और शेप यहाँ से ले लेते हैं। कोई भी शेप ले सकते हो, बहुत सारे शेप यहाँ पर दिए गए हैं। हम यहाँ से जो है इस शेप को ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि अगर आप इस तरीके से ड्रैग कर रहे हो तो बिल्कुल सीधे में नहीं होता है, ठीक है। कभी कभार हमको ये जो गोला हम लोग बना रहे हैं सीधा सीधा बिल्कुल गोल ड्रैग करना होता है, मतलब गोल बनाना होता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में अगर आप शिफ्ट बटन दबा लोगे तो बिल्कुल सीधा ही देखोगे बिल्कुल गोला बनेगा, बिल्कुल गोला। तो शिफ्ट बटन दबा करके आप इसको गोला बना सकते हो, इसके बाद छोड़ दीजिए। तो अभी देखिए हमारा ये भी बन गया है। अब तो आप सीख ही गए होंगे कि कैसे जो है यहाँ से कोई शेप को इंसर्ट कराना होता है, ठीक है। बस आप उस पर क्लिक करिए, इस तरीके से ड्रैग कर दीजिए, वो शेप बन करके आ जाएगा। यहाँ पर एक शेप है जो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। देखिए ये वाला टेक्स्ट बॉक्स, टेक्स्ट बॉक्स पे अगर आप क्लिक करोगे तो जो शेप बनेगा ना उसके अंदर आप कोई भी टेक्स्ट लिख सकते हो। जैसे मैं थोड़ा सा नीचे करता हूँ और यहाँ पर देखिए मैं बनाता हूँ। अब देखिए ये कुछ अलग से आया है और यहाँ पर कर्सल भी टिमटिमा रहा है। हम चाहें तो इसमें कुछ भी लिख सकते हैं, कुछ भी, ठीक है। ये टेक्स्ट बॉक्स बड़े ही काम का होता है और ये हमारे डिजाइनिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो यहाँ से आपने जो है टेक्स्ट बॉक्स को भी इस्तेमाल करना सीख लिया होगा, टेक्स्ट बॉक्स के बारे में जानकारी होगी। जितने भी शेप्स हैं ना उन सभी को इस्तेमाल करिए आप बारी बारी से। फिलहाल मैं आपको इसकी फॉर्मेटिंग के बारे में बता देता हूँ, कैसे आप जो इसका कलर वगैरह चेंज करोगे, इसकी आउटलाइन वगैरह सब चीज़ें। देखिए जो ये फॉर्मेट में हमको मिल रहा है, ठीक है। फिलहाल हम इस शेप्स को जो है सेलेक्ट करते हैं। यहाँ से देखिए सबसे पहले तो इंसर्ट शेप्स में ऑप्शन मिल जाता है कि अगर आप जो है यहाँ पर क्लिक करके और भी यहीं पर जा करके दूस, दूसरी शेप्स भी बना सकते हो। आपको इंसर्ट वाले में जा करके शेप में जाने की ज़रूरत नहीं है, फॉर्मेट में ही जो है आपको बहुत सारे और शेप्स मिल जाते हैं। आप डायरेक्ट यहीं से जो है बिना बैक जाए ही यहीं से कोई दूसरा शेप जो है बना सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर इसको बना लेता हूँ, ठीक है। तो ये वाला समझ में आ गया आपको। इसी में आप देख सकते हो यहाँ पर एक और बटन दिखाई दे रहा है, एडिट शेप के नाम से है। इस बटन का काम होता है कि आप अपनी शेप को अपनी इच्छा अनुसार एडिट कर सकते हो, यानी इसको यहाँ से अगर बीच में से ही मोड़ना हो इधर तो मोड़ सकते हो। लेकिन अभी ये ऑप्शन जो है अच्छे तरीके से काम नहीं करता है, क्योंकि ये दो हज़ार सात या फिर उससे नीचे के वर्जन में ये सिर्फ नाम का है, किसी काम का नहीं है।
लेकिन अगर आप दो हज़ार दस, तेरह, सोलह, उन्नीस इस्तेमाल करते हो तो ये बड़े ही काम का है। आप एक से बढ़कर एक शेप के आकार को इसमें बना सकते हो। बात करते हैं ऐड टेक्स्ट के बारे में। तो इस बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने शेप के अंदर टेक्स्ट को ऐड कर सकते हो, यानी इसी के अंदर टेक्स्ट लिख सकते हो। इस शेप को सेलेक्ट करिए, यहाँ पे क्लिक करिए, देखोगे यहाँ पर एक कर्सर टिमटिमाएगा। जो भी आप इसके अंदर लिखना चाहते हो आप वो लिख दीजिए, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिख दिया है। और भी जिस भी शेप में आप लिखना चाहते हो उस पर क्लिक करने के बाद ऐड टेक्स्ट फॉर्मेट पे जाने के बाद ऐड टेक्स्ट करके उसको लिख सकते हो। यहाँ से ये भी समझ में आया। अब बात करते हैं शेप स्टाइल के बारे में। तो यहाँ पर पहले से कुछ बने बनाए शेप के स्टाइल आ जाते हैं। जब आप इन पर क्लिक करोगे, मैं इसमें समझाता हूँ, आपको समझ में आएगा। यहाँ पर तो छिप जा रहा है, देखिए जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखिए ये इसका जो है अलग अलग स्टाइल जो है ऑटोमेटिक बन जा रहा है। हम कुछ नहीं करने हैं, फिर भी जो है पहले से क्योंकि ये बने बनाए हैं तो हम जो है इस पर क्लिक बस ले जाएंगे माउस को तो ये अलग से स्टाइल बन जाएगा। पहले से डिफ़ॉल्ट होता है, तो आप इस पर क्लिक करके उसको जो है किसी भी डॉक्यूमेंट मतलब किसी भी शेप में जो है अप्लाई कर सकते हो, डायरेक्ट वो हो जाएगा। देखिए अभी कितना सुंदर लग रहा है, ठीक है। इसमें भी अप्लाई करना चाहो तो हो जाएगा, या फिर दूसरा कलर डाल देते हैं, ठीक है। ये शेप का स्टाइल है, आप यहाँ से डायरेक्ट चेंज कर सकते हो। लेकिन अगर आपको इसमें से पसंद नहीं आता है तब ये चीज़ें काम करती है। देखिए मैं पी इसको सेलेक्ट करता हूँ और शेप फील का मतलब है कि हम इसको जो इसमें रंग फील हुआ है वो यहाँ पर जो है मैनुअली खुद से कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, जो भी कलर हमको चाहिए वो कलर इसके अंदर डाल देंगे, हो गया कलर, ठीक है, समझ में आया। नीचे यहाँ पर है शेप का आउटलाइन। आउटलाइन ये जो ब्लैक ब्लैक कलर का दिखाई दे रहा है इसको आउटलाइन बोला जाता है। इसकी मोटाई आप यहाँ से कलर और यहाँ पर जो है दशेष यानी किस स्टाइल में होना चाहिए ये सब चेंज कर सकते हो। देखिए यहाँ पर जाइए मोर कलर पे, तो यहाँ से कोई दूसरा कलर ले लीजिए, कस्टम पे, स्टैंडर्ड पे कोई भी चूज कर लीजिए। यहाँ से मान लीजिए हम जो है ये कलर ले लेते हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से, नहीं रेड ले लेते हैं, सही रहेगा, रेड ले लेते हैं। यहाँ से ओके करते हैं तो देखोगे रेड कलर का आउटलाइन हो गया है, अभी आप देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर क्लिक करके फिर से जो है वे, वेट में जा कर के इसकी आउटलाइन को थोड़ा मोटा कर सकते हो, हो गया। और यहाँ पर जा कर के अगर आपको यह दशेष इसकी पसंद नहीं है तो दशेष कुछ इस तरीके से बना सकते हो। इनके बारे में मैंने आपको उसमें भी बताया था इमेज वाले में, ठीक है, इन सभी के बारे में। इसके बाद अगर आपको किसी किसी में हमको ये होता है कि कोई शेप में आउटलाइन नहीं चाहिए होती है तो हम नो आउटलाइन कर देंगे, आउटलाइन पूरी तरीके से गायब हो जाती है। यहाँ पर हमने आउटलाइन के बारे में सीख लिया पूरा कंप्लीट। यहाँ पर सभी के सभी कलर दिए गए हैं, आप कोई सा भी कलर यहाँ से भी चूज कर सकते हो आउटलाइन के लिए, ठीक है, जो पहले से ही होते हैं। अगर नहीं पसंद है तो आप मोर कलर पे जा सकते हो। आउटलाइन के बारे में हमने सीख लिया। अब देखिए शेप फील में और भी चीज़ें थी, मैंने तो अभी आपको कलर ही फील करना बताया है। कभी कभार क्या होता है सिर्फ हमें आउटलाइन की ज़रूरत होती है, कलर की ज़रूरत नहीं होती है, तो हम नो फिल कर देंगे, बिल्कुल भी ये कलर इसके अंदर नहीं होगा।
कैसे पता करोगे ये इसके अंदर कलर नहीं है? ये तो अभी नीचे की साइड में है, तो हम इसको जो है ऊपर की साइड में लेकर आते हैं तब समझ में आएगा। देखिए अभी देखिए इसके अंदर अगर कलर रहता तो ये बॉर्डर जो है ये छिप जाता। अभी मैं इसको कलर करके ही दिखा देता हूँ तब आपको अच्छे समझ में आएगा। देखिए ये कलर है, अगर इसके अंदर मैं कलर भर दूंगा तो ये पीछे वो छिप जाएगा कि नहीं? नहीं छिप रहा है, इसके लिए ये ट्रांसपेरेंट हो चुका है पूरा। अभी देखिए कहीं पर भी लेके जाओगे ये ट्रांसपेरेंट है, मतलब इसके अंदर कलर नहीं है। अब आपको विश्वास हो गया होगा कि इसके अंदर कलर नहीं है, ठीक है। फिलहाल और भी चीज़ें इसके अंदर सीखते हैं। नो फिल आप समझ गए, फिलहाल हमको कलर इसके अंदर चाहिए तो हम कलर ही भर देते हैं आ, कुछ इस तरीके का। और इसको जो है यहाँ से जा कर के इसको आ, फ्रंट कर देते हैं, ठीक है, जैसा पहले था हमारा। तो नीचे वाले को सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पर आने के बाद देखिए यहाँ पर जो है सेव फिल पे हम लोग थे, मोर फिल कलर, ये तो वही वही है कि अगर आपको यहाँ पर जो है कोई कलर नहीं पसंद आ रहा तो यहाँ पर यहाँ से ले सकते हो। अगर आपको जो देखिए यहाँ पर नहीं कलर कोई पसंद है तो आप इसमें जा कर के कलर ले सकते हो। लेकिन एक कमाल का फीचर यहाँ पर ये है कि अगर आप जो है इस शेप के अंदर कोई पिक्चर फील करना चाहते हो, कोई फ़ोटो फील करना चाहते हो, तो आपको इस पर पिक्चर वाले पर क्लिक करना है। जो फ़ोटो भरना चाहते हो उस फोटो को सेलेक्ट करिए, फील करना चाहते हो इंसर्ट पे क्लिक करिए तो देखोगे वो फ़ोटो इसके अंदर आ जाएगी। अभी देखो फ़ोटो आ गई है, ठीक है। इसी तरीके से नीचे के की साइड में देखिए ये फील वाले में ग्रेडियंट का ऑप्शन है, यानी कि एक ही शेप में कई सारे कलर भर देना। तो आप जब ग्रेडियंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर बहुत सारे ग्रेडियंट के प्रकार दिए गए हैं। जो भी ग्रेडियंट आपको पसंद आता है यहाँ से आप जो है वो ग्रेडियंट का प्रकार चूज कर सकते हो। जैसे कि हम इसे चूज कर लेते हैं। चूज करने के बाद यहाँ पर आपको एक और बात का ध्यान देना है कि इसका कलर अगर आप चेंज करना चाहो तो मोर ग्रेडियंट पे क्लिक करोगे, यहाँ से आप खुद जो है कलर बना सकते हो, खुद ग्रेडियंट बना सकते हो। जैसे वन कलर है, मैं यहाँ पर टू कलर देना चाहता हूँ, तो ये जो टू कलर के बाद यहाँ पर वन कलर, ये पहला वाला जो कलर है इसमें मैं चाहता हूँ ये कलर है, और दूसरा वाला जो कलर है उसमें मैं चाहता हूँ ये कलर है। तो देखिए हमारा ग्रेडियंट कुछ इस तरीके से बन करके आएगा। अगर आप यहाँ पर सेटिंग स्टाइल में चेंज करोगे, जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए कुछ इस तरीके से आ रहा है, इस पर क्लिक करूँगा कुछ इस तरीके से आ रहा है, इस पर, इस पर, इस पर, बारी बारी से आप सभी पे क्लिक करके देख लीजिए जो आपको पसंद आता है। इसके बाद ओके कर दीजिए तो वो इसके अंदर फिल हो जाएगा। तो यहाँ से मैं यहाँ पर जो है मेरे ख्याल से आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। अब देखिए टेक्सचर की बात करते हैं तो यहाँ पर कई सारे जो है टेक्सचर दिए गए हैं पहले से बने बनाए। आप यहाँ से वो टेक्सचर को क्लिक करके भर सकते हो, या फिर मोर टेक्सचर पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर जो है पैटर्न, पिक्चर, वो जो हम लोग पीछे देखे थे वो सारी चीज़ें इसी में मिल जाएगी, ठीक है। अदर टेक्सचर पे क्लिक कर दोगे तो आप अपनी फ़ोटो को भी यहाँ पर टेक्सचर के ज़रिए ही सेव कर सकते हो। जैसे मैं जो है इसी को ले लेता हूँ और इंसर्ट कर देता हूँ, और इसके बाद देखिए ये टेक्सचर में आ चुका है, सैंपल दिखा रहा है, ओके कर देंगे तो देखिए इसके अंदर टेक्सचर के रूप में आ गया है।
अभी जो है टेक्सचर हमने समझ लिया है, पैटर्न भी मैंने आपको लगभग बता ही दिया है। पीछे जो मैं ये सारी चीज़ें बता रहा था, यहाँ पर कई सारे पैटर्न दिए गए हैं। आप पैटर्न को क्लिक करोगे तो इस तरह से आएगा। अगर आप पैटर्न का कलर चेंज करना चाहो तो आप यहाँ से जो है कलर चेंज कर लीजिए, यहाँ से कोई दूसरा और यहाँ से कोई दूसरा पैटर्न जो है चेंज करने के बाद ओके कर दीजिए। तो देखोगे आपके शेप में वो पैटर्न फील हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें लगभग बता दी है और यहाँ पर भी मैंने सारी चीज़ें बताई दी है। इसमें जो छूटा है वो ये है पैटर्न। पैटर्न पे क्लिक करोगे ना तो यही सेम पैटर्न आप आउटलाइन में भर पाओगे। देखिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और ओके कर दूंगा तो आउटलाइन में सिर्फ पैटर्न आया, देखिए, ठीक है, क्योंकि हमने ये जो शेप का आउटलाइन है इसके अंतर्गत पैटर्न लिया है। वहीं अगर हम जो है शेप फील के अंदर पैटर्न लेंगे तो इसके अंदर भरा करके आएगा। अब जो है ये दोनों चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। अब बात करते हैं चेंज शेप के बारे में। अगर आप जो है इस ये शेप को चेंज करना चाहते हो तो आप जो है यहाँ से क्लिक करके चेंज कर सकते हो। कोई दूसरा आकार दे देते हैं यहाँ पर, ये ये वाला दे देते हैं, ठीक है, इसको दे देते हैं। देखिए उस आकार में हो गया है। कोई दूसरा शेप पसंद आ गया है उसको सेलेक्ट कर लीजिए, वैसा आ जाएगा। कोई दूसरा आ गया है ऐसे कर लीजिए, देखिए उससे आ गया है। तो इस बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपनी शेप को चेंज कर सकते हो। ये समझ में आ गया आपको, इतना हमने क्लियर कर लिया है। अब बात करते हैं इसमें, तो इस पर ये ये जो बटन है, इस बटन का इस्तेमाल करके आप शेडो इफेक्ट दे सकते हो। शेडो इफेक्ट आपको इसमें ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा, इस वाले में देखिएगा आप, ठीक है, क्योंकि ये तो फील हो चुका है पूरा अच्छे तरीके से। इसको साइड में रखते हैं, इसको जो है हम फॉर्मेट पे जा करके थोड़ा सा फील कर देते हैं ताकि आपको अच्छे समझ में आए। देखिए ये हो गया है। अभी शेडो पे जाते हैं, देखिए ये शेडो हो रहा है, शेडो पीछे आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, मैं थोड़ा सा और इसको जो है इस साइड कर देता हूँ। तो देखिए हम इस पर क्लिक करते हैं, फॉर्मेट वाले पे जा कर के ये जो शेप है, शेडो है सॉरी, इस पे जाएंगे तो देखिए हमारा जो जैसा शेप रहेगा वैसा शेडो बन करके आएगा। तो यहाँ से आप जो है शेडो का प्रकार देख लीजिए, कौन सा आपको शेडो पसंद है उस पर क्लिक कर लीजिए। अगर आप जो है शेडो का कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप शेडो कलर पे जा कर के कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वो भी ऑप्शन मिल जाता है शेडो कलर चेंज करने का, ठीक है। अभी आप यहाँ पर देखिए शेडो इफेक्ट वाले में यहाँ पर जो है मैनुअली आप शेडो यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। ऊपर की साइड में करना है तो ऊपर एडजस्ट कर लीजिए, इधर करना है तो इधर, इधर करना है तो इधर। देखिए अब इस साइड में आ रहा है, इधर क्लिक करना होगा आपको माउस से, हो जाएगा। इसी में देखिए बीच की साइड में एक बटन दिया गया है, नीचे वाले बटन पर क्लिक करोगे शेडो गायब हो जाएगी, ऊपर वाले बटन पर क्लिक करोगे शेडो आ जाएगी। तो ये भी आपको समझ में आ गया। अब जो है शेडो को हटाते हैं, अब अगले बटन के बारे में बात करते हैं। देखिए ये जो थ्री डी इफेक्ट है, इस बटन का इस्तेमाल करके आप अपने शेप में जो है थ्री डी इफेक्ट ला सकते हो। देखिए इस पर क्लिक करिए, कुछ इस तरीके से थ्री डी बन के आएगा। देखिए थ्री डी बन रहा है, ठीक है। तो अगर आपको थ्री डी की ज़रूरत है आप इस पर क्लिक कर दीजिए, इस तरीके से थ्री डी बन करके आ जाएगा। तो जब हमको जो है अपने शेप में थ्री डी इफेक्ट लेना होता है तो हम यहाँ से जा करके ले सकते हैं। और अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहो थ्री डी इफेक्ट का तो आप यहाँ से जा करके कलर भी चेंज कर सकते हो। ठीक इसी तरीके से आप जो है अगर इसका डेप्थ चेंज करना चाहो, थोड़ा कम या ज़्यादा ये कर सकते हो। डायरेक्शन चेंज करना चाहते हो, अलग से डायरेक्शन किधर से आना चाहिए लाइट चेंज करना चाहते हो, लाइट किधर से मारे तो वो भी चेंज करोगे। सरफेस जो इसका चेंज करना चाहते हो तो सरफेस वगैरह भी चेंज कर सकते हो। तो जितने भी थ्री डी इफेक्ट वाले हैं वो सारी सारी चीज़ें इसमें मिल जाती हैं। लगभग मैंने सभी के बारे में आपको थोड़ा थोड़ा बता दिया है, आप इन्हें इस्तेमाल करिए। नेक्स्ट देखिए, इसके बाद इसी में जो है जैसे हमको शैडो इफेक्ट मिला था उसी तरीके से थ्री डी इफेक्ट मिला है। हम जो है थोड़ा थोड़ा करके इधर इधर घुमा सकते हैं और इस पर क्लिक कर देंगे तो हट जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आ जाएगा। ये चीज़ें भी आपने समझ ली। ये पोजीशन की चीज़ें मैंने पीछे भी बताया था, यहाँ पर भी बता देता हूँ। आप यहाँ पर जो है अपनी पोजीशन को तय कर सकते हैं कि ये आपका किधर रहेगा। देखिए किधर रहेगा, ऊपर नीचे दाएं बाएं बीच में, ये सारी चीज़ें आप जो है यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। इसके बाद जो है ये ब्रिंग फ्रंट और बैक, ये मैंने चीज़ें पीछे आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाई है। यहाँ पर भी मैं आपको बता देता हूँ। जब बिल्कुल एक ही बार में कोई चीज़ फ्रंट पे लानी है तो आप इसका इस्तेमाल करिए। एक एक करके फ्रंट पे लानी है, जैसे ढेर सारा इमेज है, आप एक एक करके उसको एक के ऊपर एक थोड़ा थोड़ा करके ऊपर लाना चाहते हो तो इसके इसका इस्तेमाल करिए। और किसी टेक्स्ट के ऊपर आप जो है शेप को लाना चाहते हो तो आप इसे इस्तेमाल करिए। ठीक उसी तरीके से एक बार में अगर आप सीधा बैक में भेजना चाहते हो तो इसका इस्तेमाल करिए। एक एक करके बैक भेजना चाहते हो तो इसका इस्तेमाल करिए। सेंड बिहाइंड the text यानी टेक्स्ट के पीछे लेके जाना चाहते हो तो आप इसका इस्तेमाल करिए। ठीक इसी तरह मैंने आप सभी को टेक्स्ट रेपिंग के बारे में भी बता दिया है। In the in line with text, square, tight, behind the text, in front of text, top and bottom या थ्रू एडिट, रैप पॉइंट, ये सारी चीज़ें मैंने आपको पीछे बता दी है। सेम वही काम यहाँ पर जो है शेप में भी काम करती हैं। और इसके बाद बात करते हैं अलाइन के बारे में। इसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया है कि आप इसको कैसे अलाइन करना चाहते हो। जैसे पेज वाला मैंने बताया था, मार्जिन वाला बताया था, grid line, view grid line और ग्रिड लाइन सेटिंग, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी थी। जैसे ये टॉप में अगर आप इसको टॉप में अलाइन करना चाहते हो तो देखिए टॉप साइड में आ जाएगा, और इसको आप सेंटर में करना चाहते हो सेंटर में आ जाएगा। तो अलाइन वाला जो हमने इमेज ला करके सीखा था सेम वही चीज़ आपको शेप में भी मिल जाती है। अब बात करते हैं ग्रुप वाले में, जो कि हमको उसमें नहीं हम सीख पाए थे, इसमें सीखना हमें ज़रूरी है। तो यहाँ पर क्लिक करते हैं, इसको जो है हटा देते हैं, बिल्कुल सही सेम कर देते हैं। देखिए कभी कभार हमको क्या होता है कि एक से ज़्यादा शेप हम बना लेते हैं, तो हमको जो है अगर इनको एक ही साथ एक जगह से दूसरी जगह ले जाना होता है तो हमको दिक्कत होती है ले जाने में। और ये इनको अगर ले जाते भी तो एक एक करके ले जाना पड़ता है, एक ही साथ हम नहीं ले जा पाते हैं। तो इस कंडीशन में हमारा ग्रुप वाला ऑप्शन काम करता है कि हम क्या करेंगे, इन सभी को एक साथ ग्रुप कर लेंगे और ग्रुप करने के बाद जो है हम एक ही साथ जब क्लिक करेंगे तो ये सब एक हो जाएंगे। ठीक है, जैसे मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसके बाद जो है मैं शिफ्ट के साथ इसको सेलेक्ट करता हूँ, इसको सेलेक्ट करता हूँ, इसको और इसको, ये सब के सब मैं एक बनाने वाला हूँ। देखिए अब ये ग्रुप वाला इनेबल हो चुका है। अब मैं इसको ग्रुप कर लेता हूँ। अब मैं बाहर क्लिक कर देता हूँ। अगर मैं एक साथ से सेलेक्ट करूँगा तो देखोगे ये सब एक साथ सेलेक्ट हो रहा है और मैं इसको जो है एक साथ ही कहीं पर भी लेके जा सकता हूँ। देखिए मैं एक ही को लेके जा रहा हूँ, सब एक साथ चला जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, आप इसे अच्छे से और भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिलहाल हमने ग्रुप में सीख लिया है और इसी में देखिए आपको बटन मिलता है अनग्रुप का। अनग्रुप पे क्लिक कर दोगे दोबारा से आपको ये अनग्रुप ऑप्शन में मिल जाएंगे। आप एक एक करके सभी को जो है इधर उधर कुछ भी एडिट वगैरह करना चाहो इसमें एडिट कर सकते हो। इसी में एक और बटन था री ग्रुप के बारे में, तो जब आप इस पर क्लिक कर दोगे तो जो हमने ग्रुप बनाया था वो फिर दोबारा से री ग्रुप हो जाएगा। तो ग्रुप वाले में हमने तीनों के बटन के बारे में सीख लिया है। फिलहाल हम करते हैं इसे अनग्रुप। अब बात करते हैं रोटेशन वाले बटन के बारे में। ये जो रोटेशन था फॉर्मेट वाले में रोटेशन यानी रोटेट करना, तो इसके बारे में मैंने आपको बता दिया है कि पीछे भी मैंने जो इमेज में बताया था सेम वही तरीका यहाँ पर भी काम करता है, यानी इमेज को घुमाने के लिए हम जो है इस बटन का इस्तेमाल करते हैं। ठीक इसी के बगल में ये जो हाइट और विड्थ है, इससे आप जो है अपनी शेप का हाइट और विड्थ जो है बढ़ा सकते हो मैनुअली इस तरीके से, ठीक है। विड्थ बढ़ानी है तो विड्थ बढ़ाइए, कम करिए, और हाइट बढ़ानी है तो हाइट बढ़ाइए, कम करिए, ठीक है। ये चीज़ आप देख लीजिए। यहाँ पर एक चीज़ और है कि जब मैं इस तरीके से बना लेता हूँ और मुझे बिल्कुल सेम साइज चाहिए, जैसे इधर भी एक बराबर है इधर भी, तो मैं क्या काम करूँगा, इसको जो है यहाँ से मैं करूँगा कॉपी कंट्रोल सी से, इसके अंदर सेम साइज़ को जो है पेस्ट कर दूँगा, या फिर आप लिख भी सकते हो। देखिए दोनों सेम साइज़ हो गया, मैं बाहर क्लिक करूँगा एकदम एक बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो इसे इस्तेमाल करने के काफ़ी सारे तरीके होते हैं, ये आपके दिमाग पर भी निर्भर करता है कि आप इसे इस्तेमाल किस तरीके से करना चाहते हो। फिलहाल मैं सभी फंक्शंस के बारे में आप सभी को बता रहा हूं, तो मेरा बताना ये फ़र्ज़ है। फ़िलहाल हमने जो है जब हम लोग शेप बटन से कोई शेप इंसर्ट करते हैं तो जो फॉर्मेट टैब ओपन होता है उसके बारे में भी हमने पूरा कंप्लीट सीख लिया है। अब हम लोग जो है बात करेंगे स्मार्ट आर्ट के बारे में। देखिए स्मार्ट आर्ट पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको काफ़ी सारे जो है स्मार्ट आर्ट मिल जाएंगे। जैसे ऑल पे क्लिक करोगे तो सारे के सारे स्मार्ट आर्ट मिल जाएंगे। अगर आपको कोई लिस्ट बनानी है और लिस्ट वाला स्मार्ट आर्ट चाहते हो तो आप लिस्ट पे क्लिक करोगे। कोई प्रोसेस को दिखाना है कि इसके बाद ये होता है, इसके बाद ये होता है, तो आप जो है प्रोसेस वाले पे क्लिक करोगे तो प्रोसेस से रिलेटेड स्मार्ट आर्ट मिल जाएंगे। कोई सर्कल बनाना है, उस सर्कल में दिखाना है तो आप सर्कल पे क्लिक करोगे। इसी तरीके से रिलेशनशिप, इसके बाद जो है मैट्रिक्स, ये सारी चीज़ें दिखानी है तो आप उस पर क्लिक करके देख सकते हो, ठीक है। फिलहाल मैं आपको एक चीज़ समझा देता हूँ, आप अच्छे से समझ जाओगे इसके बारे में। देखिए जैसे हमको कोई लिस्ट बनानी है तो हम जो है उस पर क्लिक कर देंगे और वो यहाँ से जो है सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पर आ जाएगा और उसके बाद ओके कर देंगे, ये हमारे पेज में इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो है हम इसको बदल भी सकते हैं। ये जो टेक्स्ट लिखे गए हैं इन सभी को टेक्स्ट को हम क्लिक करके बारी बारी से जो है बदल सकते हैं। इसमें कुछ भी लिखना चाहें हम लिख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर लिखूँगा पार्ट वन, ठीक है, पार्ट वन मैंने यहाँ पर लिखा पार्ट वन। पार्ट वन में मैंने आपको क्या सिखाया था, इसको मैं सिर्फ एक ही पॉइंट रहने दूंगा, एक को मैंने डिलीट कर दिया है। पार्ट वन में मैंने जो है एम एस आप वर्ड के बारे में आप सभी को उसका इंट्रोडक्शन दिया था, ठीक है। इसके बाद मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ पार्ट टू। पार्ट टू में मैंने क्या किया था, इसको थोड़ा सा स्पेस दे देते हैं, इसको जो है डिलीट करते हैं। एक ही का हमारे पास काम है, अगर दोनों का काम रहेगा तो ले सकते हो, वरना एक ही का काम है तो हम एक ही लेंगे। पार्ट टू में मैंने आपको क्या सिखाया था, होम टैब के बारे में। और इसके बाद जो है पार्ट थ्री है, पार्ट थ्री यहाँ पर लिख देंगे हम लोग। पार्ट थ्री लिखने के बाद यहाँ पर भी जो है हम लोग इसको भी हटा देते हैं और यहाँ पर जो है हम लोग लिखते हैं insert R T insert tab. देखिए इस तरीके से आप लिस्ट बना सकते हो, ठीक है। अभी देखिए हमारी ये लिस्ट बन करके तैयार हो चुकी है। देखिए हमारा स्मार्ट आर्ट यानी ये लिस्ट जो हमने बनाई थी ये तो कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन अगर आप ये स्मार्ट आर्ट में कोई चेंज करना चाहते हो तो आपको स्मार्ट आर्ट सेलेक्ट करना है। फिर से ये बॉक्स आ जाएंगे। अगर ये जो हमने ms word लिखा था इसके नीचे अगर आप कोई और चीज़ लिखना चाहते हो तो इसको सेलेक्ट करिए। यहाँ पर देखोगे डिज़ाइन और फॉर्मेट टैब ओपन हो जाते हैं। तो डिज़ाइन और फॉर्मेट टैब से जो है आप इसके में और भी चीज़ें जो है ऐड कर सकते हो या फिर हटा सकते हो। तो डिज़ाइन वाले टैब पे आपको क्लिक करना है। अगर आप जो है इसके अंदर और भी एक हेडिंग जोड़ना चाहते हो, जैसे ms word के नीचे कुछ और लिखना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर देखिए ऐड बुलेट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करोगे तो एक नया बुलेट आ जाएगा। यहाँ पर दूसरी चीज़ भी लिख सकते हो। ठीक इसी तरीके से अगर आपको फिर से एक और ऐड करना है तो एक और चीज़ यहाँ पर लिख सकते हो, जैसे ms word मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ट्यूटोरियल, ठीक है। अगर आप और कुछ ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर भी आप, मैंने बताया था कैसे ऐड करना है, मैं ऐड ही लिख देता हूँ आपको समझाने के लिए। और फिर जो है मैं यहाँ पर जो है होम टैब में भी अगर आप कुछ और बुलेट्स ऐड करना चाहते हो तो इस पर क्लिक करिए। होम टैब में जो है हमने यहाँ पर जो है कॉपी पेस्ट लिख देते हैं, क्योंकि कॉपी पेस्ट ही होता है होम टैब में। कॉपी, अगर नीचे की साइड में अगर हम फिर से ऐड बुलेट करते हैं तो पेस्ट भी यहाँ पर लिख सकते हो। मतलब ये समझ सकते हो कि जितना हमको इसमें एडिटिंग वगैरह करनी है वो डिज़ाइन वाले से मिल जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से इंसर्ट वाले में भी आप कर सकते हो, कुछ ऐड करना हो तो बस बुलेट्स पे ऐड करिए। यहाँ पर जो है हम लोग I M A जी लिख देते हैं इमेज। फिर से जो है हम लोग इस पर जाते हैं ऐड बुलेट्स पे और यहाँ पर जो है हम लोग लिख देते हैं टेबल, ठीक है। जो जो चीज़ें हम सीखे हैं वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर लिख दी है। तो यहाँ से जो है आप और भी इसमें रो ऐड कर सकते हो। डिलीट कैसे करना है, इसको सेलेक्ट करिए और डिलीट हो डिलीट बटन दबा दिए, डिलीट हो जाएगा। और भी बहुत सारी इसमें चीज़ें हैं, जैसे मैं इसको डिज़ाइन बदलना चाहता हूँ, कुछ इस तरीके से हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें दी गई है। देखिए कुछ इस तरीके से हो जाएगा।
ऐसे हो जाएगा। इस तरीके से डिज़ाइन कर लीजिए या फिर इस तरीके से कर लीजिए, ये भी है, ठीक है। बारी बारी से आप सभी पे क्लिक कर लीजिए। यहाँ पर आप कलराइज़ कर सकते हो, अलग अलग कलर में कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ से जो है लेआउट पहले इसका चेंज कर देता हूँ। देखिए ये लेआउट काफ़ी अच्छा है। इसके बाद जब कलर पे जाएंगे तो कलर चेंज कर लेंगे, अलग अलग कलर यहाँ पर दिए गए हैं, जो भी आपको कलर पसंद है वो कलर सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद स्मार्ट आर्ट का स्टाइल भी यहाँ पर दिया है, यहाँ पर जाकर के आप स्मार्ट आर्ट का स्टाइल भी कुछ इस तरीके से चेंज कर सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से जो है फॉर्मेट वाले पे आकर के यहाँ से जो है कलर जो है खुद से चेंज कर सकते हो इसका। देखिए सेव का कलर चेंज हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर जो है आउटलाइन का कलर चेंज कर सकते हो आप। और ठीक इसी तरीके से यहाँ पर जो है टेक्स्ट का कलर अगर आप चेंज करना चाहो तो टेक्स्ट का कलर चेंज करना चाहते हो। दोस्तों अगर मैं स्मार्ट आर्ट के बारे में ही अगर आपको बताने लगा ना तो ये डिज़ाइन और फॉर्मेट ये दो टैब ही काफ़ी ज़्यादा समय ले लेंगे। वैसे ये सब बेसिक चीज़ें हैं, बारी बारी से सभी पे क्लिक करते चले जाइए और आपको अच्छे से समझ आ जाएगा किसका क्या काम है। स्मार्ट आर्ट को आप इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर चार्ट के बारे में। तो चार्ट बटन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे चार्ट दिखेंगे, जिससे आप जो है बहुत सारी चीज़ों को दर्शा सकते हो। जैसे कॉलम चार्ट है, लाइन चार्ट है, पाई चार्ट है, इसके बाद बार है, इसके बाद एरिया है, इसके बाद जो है स्टॉक है, सरफेस है, बहुत सारे हैं, बबल्स वगैरह के हैं। तो आप इसमें से चार्ट को इंसर्ट करा सकते हो। जैसे मैं कॉलम को कर लेता हूँ, कॉलम में मैं इसको इंसर्ट करा लेता हूँ यहाँ पर। देखिए जब हम चार्ट इंसर्ट कराएंगे तो ये पहले तो हमको लेके जाएगा एम एस एक्सेल में। देखिए एम एस एक्सेल चालू हो गया है। यहाँ पर हम जो भी चेंज करना चाहते हैं वो यहाँ पर चेंज करेंगे। जैसे आप कैटेगरी में भी चेंज कर सकते हो, category two, category three, category four change करिए। यहाँ पर जो है आप इनको भी चेंज कर दीजिए। ये ये जो डाटा है इनको जो अपने जो भी चार्ट बनाना चाहते हो आप उसके अकॉर्डिंग जो है चेंज कर लीजिए। यहाँ पर मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ चार्ट बनाने के लिए। देखिए आप सभी को समझाने के लिए मैंने यहाँ पर एक छोटा सा डाटा बना दिया है। यहाँ पर मैंने जनवरी दो हज़ार बाईस, फरवरी, मार्च, अप्रैल में ये कुछ मैंने लिखे हैं महीनों के नाम। और ये जो मैंने बिक्री की है ये चना, गेहूं और मटर की कुछ इस तरीके से बिक्री की थी। तो अब जो है इस तरीके से कोई डाटा बना लीजिए, वो आपके दिमाग के ऊपर भी डिपेंड करता है आप कौन सा डाटा ये जो है चार्ट में बनाना चाहते हो। बनाने के बाद आपको जो है कुछ नहीं करना है, बस बाहर क्लिक कर देना है। बस जैसे ही आप बाहर क्लिक करोगे तो देखोगे वो चार्ट जो है आपका यहाँ पर जो है इंसर्ट होकर के आ गया है। अभी देखिए गेहूँ और चना और मटर इस तरीके से आ रहा है और जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल महीना इस तरीके से आ रहा है। कितना ज़्यादा है, कितना कम है, फिर कम ज़्यादा, इस तरीके से इंडिकेट होकर के आ रहा है। तो जब आप चार्ट बना लोगे तो देखोगे ऊपर की साइड में अलग और भी टैब ओपन होते हैं, डिज़ाइन, लेआउट, फॉर्मेट।
जो कि ये तीनों टैब जो है हमारे चार्ट से रिलेटेड हैं। आपको बता दूं कि चार्ट वाला काम जो है एम एस एक्सेल में ज़्यादातर होता है, ms word में बहुत ही ना के बराबर इसका काम होता है। तो हम लोग जो है चार्ट वाले को जो है एम एस एक्सेल में पूरा कंप्लीट डिस्कस करेंगे। वैसे अगर आप चाहो तो खुद से यहाँ पर आकर के बारी बारी से इसका जो है ये सब डिज़ाइन वगैरह चेक कर सकते हो कि किससे क्या फ़ायदा हो रहा है, और यहाँ पर जो है इसको एडिट वगैरह मतलब सब चीज़ देख लीजिए। और मैं जो है आपको इसका पूरा कंप्लीट जो है एक्सेल में बताऊंगा, क्योंकि ये वीडियो जो है डेढ़ घंटे घंटे से ऊपर हो चुका है और आप देख सकते हो अभी तक हमने सिर्फ चार्ट तक ही कवर किया है, अभी इतना हमको कवर करना है। तो समझ लीजिए दो घंटे तो दो घंटे से ऊपर ही जाएगा, क्योंकि एक घंटा चालीस मिनट ये वीडियो हो चुका है। तो अगर मैं इन्हीं को कवर करने लगा तो दो ढाई घंटा यही ले लेंगे सब, और इसके बाद जो है ये जो चीज़ें बची हैं हमारे ये ये सब नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इसको जो है आप खुद से भी देख सकते हो। वैसे इसका ms word में कोई ज़्यादा काम नहीं है, एम एस एक्सेल में हम इसको अच्छे से सीखेंगे। अब हम लोग जो है बात करते हैं हाइपरलिंक के बारे में और बुकमार्क और क्रॉस रेफरेंस के बारे में। तो हाइपरलिंक बटन पे क्लिक करके आप जो है कोई भी लिंक अपने डॉक्यूमेंट पे इंसर्ट करा सकते हो। उस लिंक में आप जो है कोई भी फाइल, कोई भी डॉक्यूमेंट, कोई भी फ़ोटोज़ को लिंक कर सकते हो। कैसे करना है, जैसे मैं यहाँ पर जो है यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Gulab Guru I am P, यानी Gulab Guru की इम्पोर्टेंट फाइल है। तो यहाँ पर मैंने लिखने के बाद इसे जो है सेलेक्ट कर लिया है। इस तरीके से आप सेलेक्ट करिए। इसके बाद हाइपर लिंक पर क्लिक करिए। यहाँ से जो है जिस भी डॉक्यूमेंट को आप यहाँ पर जो है अटैच करना चाहते हैं उस डॉक्यूमेंट को यहाँ से जो है सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर जो है मैं इस जो है डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने वाला हूँ जिसमें लिखा है video provided a powerful way to help your, ठीक है, इसी डॉक्यूमेंट को मैं इसके साथ अटैच करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैंने इस डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लिया। आप चाहें तो इस पर क्लिक करके जहाँ कहीं और भी अगर आपने डॉक्यूमेंट रखा है, कोई फाइल रखी है, तो आप वहाँ से भी सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद जो है आपको ओके कर देना है। जब आप ओके कर दोगे तो देखोगे ये हमारा टेक्स्ट जो है ब्लू कलर का हो गया है और इस पर हम जैसे ही माउस पॉइंटर लेके जाएंगे तो ये जो है बोल रहा है कंट्रोल के साथ क्लिक करने के लिए फॉलो लिंक, यानी एक लिंक बन चुका है। और आप जब इसे कंट्रोल बटन के साथ इस पर क्लिक करोगे तो ये अलग फाइल में लेके जाएगा। यहाँ पर ओके करिए, देखिए ये अलग फाइल जो है खुल चुकी है और इसको जो है हम यहाँ से कट करते हैं और ये अलग फाइल है, ठीक है। इसी तरीके से आप बिना यहाँ कुछ लिखे भी यहाँ पर इंसर्ट करा सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पर लिखता नहीं हूँ, सिर्फ बिना लिखे यहाँ पर इंसर्ट कराता हूँ। हाइपर लिंक पर जाता हूँ और यहाँ पर मैं जो है इस बार कोई दूसरा डॉक्यूमेंट जो है यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। डेस्कटॉप से सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर एक फ़ोटो मैंने रखी है डेस्कटॉप पे, मैं इसे ही जो है इंसर्ट कराने वाला हूँ। मैं फ़ोटो पे क्लिक कर लेता हूँ। ऊपर की साइड में देखोगे टेक्स्ट टू डिस्प्ले का ऑप्शन है। जो भी टेक्स्ट आप डिस्प्ले कराना चाहते हो, यानी जो भी टेक्स्ट यहाँ पर लिखा हुआ डिस्प्ले दिखाई दे वो यहाँ पर आपको जो है सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पर यहीं पर जो है Gulab Guru टाइप कर देता हूँ, ठीक है।
और ये मैंने ये जो है इसको सेलेक्ट कर लिया है और मैं इसको ओके करता हूँ। देखिए ये Gulab Guru लिखा हुआ आ चुका है, यानी आप पहले भी लिख करके इंसर्ट करा सकते हो या फिर बाद में भी उस तरीके से लिख सकते हो। इसके बाद जब आप इस इस पे लेके जाओगे तो ये बोल रहा है कंट्रोल के साथ फॉलो लिंक, यानी कि क्लिक करने के लिए फॉलो इस लिंक को ओपन करने के लिए, ठीक है। तो हम जैसे ही कंट्रोल बटन दबाएंगे, ये देखिए माउस पॉइंटर बदल गया है, इस पर हम क्लिक करेंगे तो ये देखिए हमारी इमेज जो है इस तरीके से ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये समझना है कि हाइपर लिंक से आप अपने डॉक्यूमेंट में कोई फाइल, कोई फोल्डर, कोई डॉक्यूमेंट या फिर कोई फ़ोटो, कुछ भी जो है लिंक कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए मैं जब इसको भेजूँगा अपने दोस्त को तो वो जो है इसको ओपन करने के बाद इस पर कंट्रोल के साथ जब क्लिक करेगा तो वो उस इमेज को भी देख पाएगा। तो हाइपर लिंक से यही मतलब होता है, आप कोई भी फाइल डॉक्यूमेंट को यहाँ से डायरेक्ट जो है अटैच कर सकते हो। इसके बाद बात करते हैं बुकमार्क के बारे में। आप यहाँ से बुकमार्क यानी बहुत सारी चीज़ों को बुकमार्क करके रख सकते हो। देखिए बुकमार्क कैसे करना है। बुकमार्क को समझने के लिए आप थोड़ा सा ये समझिए, ये डॉक्यूमेंट आपका बहुत बड़ा है। जैसे कि कोई किताब होती है, जब हम उसके कुछ पन्नों को पढ़ लेते हैं तो उसे थोड़ा सा मोड़ करके फिर रख देते हैं ताकि हम अगली सुबह जो है वहाँ से पढ़ना स्टार्ट करें। तो ठीक काम यहाँ पर ये बुकमार्क भी करता है। जैसे कि मैं यहाँ पर जो है पढ़ते पढ़ते यहाँ पर आ गया हूँ। देखिए ये पहला पेज है, आप यहाँ से समझिए पहला पेज है और मैं यहाँ पर पढ़ते पढ़ते you can easily तक पढ़ते पढ़ते आ गया हूँ, ठीक है। और मैं कल यहीं से जो है पढ़ना चाहता हूँ या फिर कुछ देर बाद मैं यहीं से पढ़ना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक कर लूँगा और यहाँ से बुक मार्क पे क्लिक करूँगा और ये बुक मार्क का नाम दे दूँगा, ठीक है। तो ये मैं जो दे देता हूँ टू डे, टू डे करके मैं दे देता हूँ, आपकी मर्ज़ी है, आप जो भी दे सकते हो। टू डे करके मैंने दे दिया, आप अपना नाम भी लिख सकते हो। इसके बाद ऐड कर दूँगा तो आप जब देखोगे यहाँ पर बुक मार्क जो है ऐड हो चुका है, ठीक है। अब हम इसको कैंसिल करते हैं। अब हम कहीं पर भी चले जाएंगे, हमारा जो है ये कर्सर कहीं पर भी क्लिक रहेगा, हमको हम ये देखना है कि हम कहाँ से पढ़ रहे थे, तो हम सीधे बुक मार्क पे क्लिक करेंगे, ये टुडे बुक मार्क पे ओके कर देंगे। ये देखिए टुडे बुक मार्क सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद जो है गो टू पर क्लिक कर देंगे तो डायरेक्ट हम जो है वहाँ पर आ जाएंगे जो हमने बुक मार्क ऐड किया था। तो इस तरीके से आप बुक मार्क का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं क्रॉस रेफरेंस के बारे में। तो क्रॉस रेफरेंस जो है आपको रेफरेंस वाले टैब में भी मिल जाएगा। ये देखिए रेफरेंस वाले में यहाँ पर क्रॉस रेफरेंस को समझना काफ़ी ज़्यादा आसान है, जबकि यहाँ पर उतना आसान नहीं है। तो दोनों जो है क्रॉस रेफरेंस सेम तरीके से काम करता है। हम लोग जो है ये क्रॉस रेफरेंस जो है रेफरेंस वाले टैब में सीखेंगे। इसके बाद हम लोग बात करते हैं हीडर और फूटर के बारे में। तो हीडर और फूटर का इस्तेमाल करने के लिए आपको जैसे इस पर क्लिक करना होगा। इस पर जो है काफ़ी सारे हीडर के स्टाइल मिल जाएंगे, जो भी स्टाइल आपको पसंद है उस पर क्लिक करिए और यहाँ पर देखिए कुछ हीडर इस तरीके से आ जाएगा। जो भी आप हीडर लगाना चाहते हो वो हीडर यहाँ पर जो है टाइप कर दीजिए। टाइप करने के बाद जो है आप इसका जो है इसको थोड़ा सा बोल्ड वगैरह भी करना चाहते हो तो यहाँ पर आने के बाद होम में इसको इस तरह से सेलेक्ट करिए, बोल्ड कर दीजिए, थोड़ा सा साइज़ बढ़ा दीजिए, इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर दीजिए।
ये सारी चीज़ करने के बाद यहाँ से जो है इसका स्टाइल भी थोड़ा बदल लीजिए। ये सब कुछ करने के बाद जो है हमारा हीडर अब जो है लग चुका है। और ये देखिए हमारा हीडर जो है ऊपर की साइड में लग चुका है। और यहाँ पर जो है हम बाहर आकर के डबल क्लिक करेंगे या फिर यहाँ पर एक बटन मिलेगा क्लोज हीडर एंड फुटर, इस पर क्लिक कर दोगे तो ये जो है हट चुका, मतलब ये ऐड हो जाएगा और हम बाहर आ जाएंगे। और आप देखोगे कि ये जो हमने हीडर लगाया था वो सभी पेज में एक साथ लग चुका है। जितने भी मैंने पेज लिए हैं आप यहाँ पर देख सकते हो सभी पेज में जो है एक साथ लगा हुआ है। देखिए इस इन पेज में भी है, इधर भी है और इधर भी। जितने भी मैंने पेज लिए थे सभी पेज में जो है एक साथ हीडर लग चुका है। ठीक इसी तरीके से जो है अगर आप जो है फूटर लगाना चाहते हो तो कैसे लगाओगे, यहीं पर इंसर्ट पे जाइए, यहाँ पर देखिए फूटर दिया है, इस पर क्लिक करिए। फूटर के स्टाइल काफ़ी सारे दिए गए हैं, आप जो भी फूटर का स्टाइल मतलब लगाना चाहते हो उसको जो है सेलेक्ट कर लीजिए। देखिए नीचे की साइड में आ गया है, हेडर ऊपर लगता है, फूटर नीचे लगता है। यहाँ पर जो है आप जो भी लिखना चाहते हो वो लिख दीजिए, ms word मैं लिख देता हूँ। और पेज नंबर भी यहाँ पर साइड में दिखा रहा है, आप पेज नंबर रहने दीजिए आप, या फिर पेज नंबर भी में जो कुछ ऐड करना चाहो चेंज कर सकते हो, ठीक है। फिलहाल हमने जो है फूटर भी लगा दिया है और मैं इसको जो है बाहर डबल क्लिक करता हूँ तो हमारा फूटर भी लग गया है। देखने के लिए हम नीचे की साइड में आएंगे, देखिए फूटर भी लग गया है और ये एक साथ ही जो है सभी पेजेस में एक ही साथ लग जाता है। देखिए नीचे की साइड में फूटर भी लगा हुआ है और ऊपर हेडर भी लगा हुआ है। इस तरीके से जो है आप अपने ms word के किसी भी डॉक्यूमेंट में हेडर और फूटर लगा सकते हो। अगर आप जो है अपने डॉक्यूमेंट्स में से हेडर और फूटर को जो है हटाना चाहते हो तो इसके लिए जो है आपको इंसर्ट पे जाना होगा और यहाँ पर जो है हेडर पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर रिमूव हेडर पे क्लिक करोगे तो हेडर हट जाएगा। फिर से जो है फूटर पे क्लिक करना होगा, रिमूव फूटर पे क्लिक करोगे तो फूटर भी हट जाएगा। अब आप जो है डॉक्यूमेंट के बाहर क्लिक कर दोगे तो देखोगे आपने जो डॉक्यूमेंट बनाया है उसमें ना ही हेडर लगा हुआ है और ना ही फूटर लगा हुआ है। अब बात करते हैं पेज नंबर के बारे में। तो जब आप पेज नंबर पे क्लिक करोगे तो यहाँ से आप जो है अपने डॉक्यूमेंट में पेज में पेज का जो है नंबर सेट कर सकते हो। जब आप एक से ज़्यादा पेज का डॉक्यूमेंट बनाते हो तो उस समय आपको पेज जो है नंबर दे करके सेट करना चाहिए, ताकि अगर आप उस डॉक्यूमेंट को कभी प्रिंट करते हो तो उसमें जो प्रिंट करने के बाद अगर वो बिखर जाता है तो उसको कलेक्ट करने में आसानी हो। जैसे आप पे ये जो टॉप ऑफ पेज है, यानी पेज के टॉप पर अगर आप जो है नंबर लगाना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक करिए। देखिए ये दिया है, यहाँ पर जो है आ जाएगा नंबर। इसी तरीके से अगर आप जो है बॉटम में नंबर देना चाहते हो तो आप बॉटम में दे सकते हो नंबर। इस तरीके से आओगे तो हेडर में जो है नंबर आ जाएगा, ठीक है। ठीक इसी तरीके से जो है अगर आप जो है पेज की मार्जिन में नंबर देना चाहते हो, करंट पोजीशन पे जहाँ पर आपका कर्सर है वहाँ पर नंबर देना चाहते हो तो वहीं पर आ रहा है। देखिए यहाँ पर वहीं जो है इसमें एक और बटन दिया गया है फॉर्मेट पेज नंबर, इस पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ से जो है जैसे एक दो तीन का पेज नंबर आता है वैसे आप ए बी सी डी में या फिर छोटे ए बी सी डी में या फिर जो है इन मतलब यहाँ से फॉर्मेट को जो है चेंज कर सकते हो। मैं यहाँ पर ए बी सी डी ले लेता हूँ और ओके करता हूँ तो देखोगे यहाँ पर जो है हमारा ए बी सी डी का फॉर्मेट आ गया है, आप यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। ठीक इसी तरीके से जो है आप दोबारा से क्लिक करके रिमूव पेज नंबर, आप पेज नंबर को हटाना चाहते हो तो इस पर क्लिक कर दोगे पेज नंबर हट जाएगा। अब बात करते हैं टेक्स्ट बॉक्स बटन के बारे में। तो इस बटन के अंदर काफ़ी सारे ऐसे टेक्स्ट बॉक्स बटन होते हैं जो पहले से डिफ़ॉल्ट रूप से ms word में सेव होते हैं। आप डायरेक्ट जो है इन पर क्लिक करके इन्हें जो है इस्तेमाल कर सकते हो। इन पर क्लिक करिए, ये इस तरीके से आ जाते हैं। यहाँ पर फॉर्मेट टैब ओपन हो जाता है, इस पर टेक्स्ट रैपिंग पे क्लिक करके इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर लीजिए। अब जो है आप इसे डायरेक्ट कहीं पर भी ले जा सकते हो और ये जो इसमें टेक्स्ट दिए गए होते हैं इसको आप एडिट कर सकते हो, यानी इसमें कुछ अपने टेक्स्ट लिख सकते हो। ये टेक्स्ट बॉक्स सेम उसी तरह से काम करते हैं जो कि हमने पीछे टेक्स्ट बॉक्स लिया था। अगर जो है आप खुद से अपना टेक्स्ट बॉक्स लेना चाहते हो तो वो भी ऑप्शन इस टेक्स्ट बॉक्स में दिया है। आप जो है इस पर क्लिक करके ड्रा टेक्स्ट बॉक्स पर क्लिक करके आप खुद का टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पर ड्रा कर सकते हो। तो ये रही टेक्स्ट बॉक्स की बात। अब बात करते हैं क्विक पार्ट्स के बारे में। तो इस पर क्लिक करके आप जो है बिल्डिंग बुक पर क्लिक करके यहाँ पर जो पहले हमने ये जो यहाँ पर कवर पेज जो सेट किए थे वो यहाँ से भी आप ले सकते हो। जैसे कि देखिए मैंने जब शुरू में आपको दिखाया था तो मैंने गुलाब नाम से एक कवर पेज सेव किया था। मैं इस पर क्लिक करूँगा, देखिए ये कवर पेज आ गया है हमारा। इंसर्ट पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये हमारा यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो क्विक पार्ट में वो सारे आपको चीज़ें मिल जाती हैं जिसको आप डायरेक्ट यहाँ पर एक्सेस कर सकते हो। बात करेंगे वर्ड आर्ट के बारे में। तो वर्ड आर्ट का इस्तेमाल करके आप जो है स्टाइलिश स्टाइलिश वर्ड आर्ट लिख सकते हैं। देखिए आप जो है यहाँ पर काफ़ी सारे स्टाइलिश वर्ड आर्ट दिए गए हैं। आप इसमें से जो भी वर्ड आर्ट पर क्लिक करोगे सेम उसी तरीके से वर्ड आर्ट आपका यहाँ पर टाइप होगा। तो यहाँ पर जो है मैं सबसे पहले तो ये वाला ले लेता हूँ, ये वाला, ठीक है। इस पर क्लिक करूँगा कुछ इस तरीके से आएगा। यहाँ पर जो है आपको अपना वर्ड लिखना है, जो भी आप लिखना चाहते हो। लिखने के बाद आपको जो है सिंपल सा प्रोसेस है, ओके कर दीजिए। देखिए आपका जो वर्ड आर्ट है कुछ इस तरीके से आ जाता है। और वर्ड आर्ट जो आपका आएगा उसके बाद एक फॉर्मेट टैब ओपन होता है और इस वर्ड आर्ट को फॉर्मेटिंग करने के सारे बटन्स इसके अंदर दिए होते हैं। जैसे कि हम जो है टेक्स्ट रैपिंग करके इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर लेते हैं, तभी हम अपने टेक्स्ट को इधर उधर घुमा पाएंगे ज़्यादातर। तो हम जो है इसको यहाँ पर लेके जाएंगे इस तरीके से वर्ड आर्ट पे और यहाँ पर जो है इस तरीके से लेकर आएंगे। ये जो नोट दिए गए हैं इन नोट को जो है पकड़ करके छोटा बड़ा इससे आप कर सकते हो, यानी वर्ड आर्ट को अगर आप छोटा बड़ा करना चाहो तो ये जो हैंडल दिए गए हैं इन हैंडल का बटन का इस्तेमाल करके आप छोटा बड़ा कर सकते हो। अगर आप इसे घुमाना चाहो तो इस पर क्लिक करके आप घुमा सकते हो इधर उधर। और वहीं अगर आप जो है इसे थोड़ा पतला या चौड़ा करना चाहो तो आप ये जो पीले कलर का ये जो बटन दिया गया है इस पर क्लिक करके आप जो है इस तरीके से चौड़ा कर सकते हो और वहीं इस तरीके से पतला कर सकते हो। और जब हम वर्ड आर्ट पे काम करते हैं तो आप जब बाहर क्लिक कर देते हो तो काफ़ी सारे लोग परेशान हो जाते हैं कि ये फॉर्मेट कहाँ गायब हो गया है। तो जब आप वर्ड आर्ट पे क्लिक करोगे तो वर्ड आर्ट से रिलेटेड फॉर्मेट में सभी टूल्स ओपन हो जाते हैं।
इसमें जो है हमने ये इन सभी के बारे में बात कर लिया है, शेप फिल वगैरह के बारे में, कैसे इसको फिल will करना है, थ्री डी के बारे में, शैडो के बारे में, इन सभी के बारे में, पोजीशन वगैरह के बारे में सबको मैंने बता दिया है। बस मैं आपको यहाँ पर जो है वर्ड स्टाइल के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। वैसे ये भी आपको अच्छे समझ आ जाएगा। अगर आप कोई भी वर्ड आर्ट में टाइपिंग कर लिए हो और दोबारा से उसको चेंज करना चाहते हो तो आप यहाँ पर जो है बारी बारी से आकर चेंज भी कर सकते हो, कुछ इस तरीके से देखिए, ठीक है। अगर आप इस तरीके से करना चाहते हो, यहाँ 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 बारी बारी से आप आकर के सभी पे देख लीजिए, जो भी आपको पसंद आता है आप उस तरीके से जो है यहाँ पर उसको क्लिक कर दीजिए, वो उसमें अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर जो है टेक्स्ट एडिट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप दोबारा से टेक्स्ट को एडिट करना चाहते हो तो कर सकते हो, यानी जो आपने लिखा था उसमें कुछ और एडिट करना है तो आप यहाँ पर एडिट कर सकते हो। स्पेसिंग का ऑप्शन है, देखिए ये कुछ सटे सटे से लग रहे हैं, मतलब एक के ऊपर एक चढ़ा हुआ है। हम स्पेसिंग पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर टाइट कर देंगे तो थोड़ा सा हट जाएगा, और यहाँ पर जो है नॉर्मल कर देंगे तो थोड़ा सा सही और हट जाएगा। तो यहाँ से स्पेसिंग भी देख सकते हो आप। और यहाँ पर जो है इवेंट, ये जो है हमारा इवेंट हाइट का ऑप्शन है, तो आप इसकी यहाँ पर क्लिक करके इसका हाइट देख सकते हो, एकदम बराबर कर सकते हो। तो इसी तरीके से हमने ये फॉर्मेट टैब भी पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब जो है इसमें जो बचा है वो ये है ड्रॉप कैप के बारे में। चलिए मैं आपको ड्रॉप कैप के बारे में समझाता हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा काम का है। देखिए अक्सर आपने देखा होगा कि जब हम कोई न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो उसमें पहला लेटर जो है बड़ा होता है, बाकी सबके सब छोटे होते हैं। तो सेम काम यही है ड्रॉप कैप का होता है। देखिए इस पर आप क्लिक करके ले जाओगे तो देखिए वहाँ पर दिखाया भी जा रहा है कि ए बड़ा है, बाकी सब छोटे हैं। तो हमको जो है जितने में भी अप्लाई करना है उसको सेलेक्ट कर लेना है कुछ इस तरीके से अप्लाई करने के लिए। इसके बाद जो है यहाँ पर आना है और यहाँ पर जहाँ पर भी आप पोजीशन चाहते हो जैसी वैसी यहाँ पर जा कर के क्लिक कर देना है, वो अप्लाई हो जाएगा। अगर आप जो है इसको चेंज करना चाहो तो यहाँ पर जो है चेंज कर सकते हो। ये देखिए ड्रॉप्ड लिखा हुआ है और ये मार्जिन इन मार्जिन, यानी जो हमारी ये मार्जिन छूटी हुई है इसी के अंदर ये रहेगा, उसी के उधर ये इधर नहीं आएगा। लेकिन अब अगर आप ये पहले वाले पे क्लिक कर दोगे तो ये मार्जिन के अंदर रहेगा, ठीक है। ठीक इसी तरीके से जो है यहाँ पर नन कर दोगे तो हट जाएगा, यानी ड्रॉप कैप हटा सकते हो। इसके बाद ड्रॉप कैप का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करके आप अपने अनुसार जो है यहाँ से कितनी लाइन जो है इस ड्रॉप कैप के अंदर आनी चाहिए वो यहाँ से जो है तय कर सकते हो, कितना डिस्टेंस होना चाहिए ये तय कर सकते हो। और ये ड्रॉप्ड और मार्जिन तो हमने यहाँ पर सीख ही लिया। इसके बाद ओके कर दोगे तो वो उतनी लाइन उसके अंदर आ जाएगी। तो यहाँ से हम जो है इसको करते हैं नन। अब ये जो है पूरा हमारा हो गया नन। तो यहाँ से हमने जो है ड्रॉप कैप के बारे में सीख लिया है। अब बात करते हैं सिग्नेचर लाइन के बारे में। सिग्नेचर लाइन बटन का इस्तेमाल करके आप अपने डॉक्यूमेंट में एक लाइन जो है सिग्नेचर की ऐड कर सकते हो। कैसे करना है, देखिए जहाँ पर भी आप सिग्नेचर लाइन ऐड करना चाहते हो वहाँ पर जो है माउस को क्लिक कर दीजिए। इसके बाद सिग्नेचर लाइन पे क्लिक करिए और यहाँ पर जो है आप अपना नाम टाइप करिए।
आ, जो जो भी यहाँ पर से मतलब जो भी इस डॉक्यूमेंट को बना रहा है, जो सिग्नेचर करवाना चाहता है उसका नाम टाइप करिए। और यहाँ पर जो है जो है वो मैनेजर है या फिर की ऑफिसर है क्या है उसको टाइप करिए। जैसे मैं मैंने अपना नाम लिख दिया है और मैं यूट्यूबर हूँ तो मैं यहाँ पर जो है यहाँ पर टाइप कर दिया और यहाँ पर ओके कर दूँगा। तो देखोगे सिग्नेचर लाइन यहाँ पर आ चुकी है। तो सिग्नेचर लाइन बटन का इस्तेमाल करके आप अपने डॉक्यूमेंट में एक सिग्नेचर लाइन डिजिटली जो है एंटर करा सकते हो, यानी यहाँ पर जो है इंसर्ट करा सकते हो। तो इस तरीके से आप जो है इस बटन का इस्तेमाल करोगे। अब बात करते हैं डेट एंड टाइम के बटन के बारे में। इस बटन का इस्तेमाल करके आज आज की जो डेट है, जो टाइम है, वो आप यहाँ पर जो है इंसर्ट करा सकते हो। तो यहाँ पर हम लोग जो है अगर टाइम इंसर्ट कराना हो तो यहाँ पर जो है क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो है क्लिक करेंगे, इसके बाद ओके कर देंगे। तो देखिए ये जो है आज का टाइम इंसर्ट हो गया है। इसी तरीके से डेट इंसर्ट करानी है तो यहाँ पर जो है डेट फॉर्मेट सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद ओके कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर जो है डेट फॉर्मेट भी आ गया है। इसके बाद बात करते हैं ऑब्जेक्ट के बारे में। ये बड़े कमाल का काम करता है आपके डॉक्यूमेंट में। इस बटन का इस्तेमाल करके आप किसी दूसरे डॉक्यूमेंट से कोई दूसरी फाइल या फिर कुछ बना करके यहाँ पर डायरेक्ट लेकर आ सकते हो, चाहे वर्डपैड से लाना हो, चाहे फ़ोटोशॉप से लाना हो, चाहे पेंट से लाना हो, चाहे एक्सेल से या फिर जो है पावर पॉइंट से, किसी दूसरे सॉफ्टवेयर से अगर कोई ऑब्जेक्ट या कुछ भी टाइप करके आप लाना चाहते हो तो ये बड़े काम का आपके काम करता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ये देखिए फ़ोटोशॉप भी दिया है, यहाँ पर जो है एक्सेल भी दिया है और यहाँ पर जो है मैक्रोज दिया है, पावर पॉइंट भी दिया है, वर्ड दिया है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी है। तो आपको जो है जिससे भी आप लाना चाहते हो बस उस पर क्लिक करना होता है। स्प्रेडशीट को ओपन कर लेता हूँ, यानी एक्सेल को ओपन कर लिया मैंने। यहाँ पर देखिए ये एक्सेल का इस तरीके से जो है आ गया है खुल करके। और मैं यहाँ पर जो भी काम करूँगा, यहाँ पर मैं काम कर लेता हूँ, कुछ भी फाइल वगैरह ये जो बना है, कुछ भी डॉक्यूमेंट हम यहाँ पर जो है बना लेते हैं। इस तरीके से बनाने के बाद जो है हमको लगता है कि अब बन गया है। अब हम जो है इसको कट कर देंगे। कट करने के बाद देखोगे एक्सेल की जो सीट थी वो हमारे जो है ms word में डायरेक्ट इंसर्ट हो चुकी है। इसी तरीके से जितने भी प्रोग्राम इसके अंदर दिए गए हैं आप सभी को जो है बारी बारी से जो है सभी को ओपन करके वहाँ से कोई भी फाइल को डायरेक्ट यहाँ पर इंसर्ट करा सकते हो। अब बात करते हैं इक्वेशन बटन के बारे में। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको काफ़ी सारे जो है मैथमेटिकल फार्मूले मिल जाते हैं, यानी इक्वेशन मिल जाते हैं। आप इसमें से कोई भी मैथमेटिकल फार्मूला जो है अप्लाई करना चाहते हो उसको इंटर मतलब ले सकते हो, बस क्लिक करना है। एक बार आप जब क्लिक करोगे वो डायरेक्ट यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा। आप इसमें से कुछ भी बदलना चाहो वो आसानी से बदल भी सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर जो है फोर टाइप कर देता हूँ, देखिए हो गया है। यहाँ पर जो है मैं ए प्लस बी टाइप कर देता हूँ, ए लिखा मैंने प्लस बी लिखा मैंने और इसके बाद जो है इसका स्क्वायर लिख दिया मैंने। तो ये चीज़ें आप आसानी से इसमें एडिट कर सकते हो। ये आपके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप कैसे इसको एडिट करते हो। देखिए मैं इसको जो है सेलेक्ट करता हूँ इसको और यहाँ पर जो है मैं इसको डिलीट दोनों को करने के बाद टू दबा देता हूँ। देखिए A square plus B square लिखा चुका है। इसी तरीके से मैं जो है इंसर्ट पे क्लिक करता हूँ, फिर से इक्वेशन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर जो है इंसर्ट न्यू इक्वेशन पे क्लिक कर देता हूँ। तो देखोगे कुछ इस तरीके से बिल्कुल ब्लैंक इक्वेशन आ गया है और मैं यहाँ से जो भी इसमें से फार्मूला को यहाँ पर लिखना चाहता हूँ उसे आसानी से लिख सकता हूँ। जैसे मैं करड़ी वाला ले लेता हूँ, यहाँ पर मैं इसको इंसर्ट करा लेता हूँ।
अब जो है आप इसके अंदर जो है जो भी टाइप करना चाहते हो उसको करनी में टाइप करके बाहर क्लिक कर दीजिए, वो हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से जो है आप इक्वेशन बटन का इस्तेमाल कर सकते हो। कोई भी अगर आप अपने ms word में कोई ऐसा एग्ज़ाम वाला पेपर वगैरह बना रहे हो तो ये इक्वेशन बड़े काम के आते हैं। देखिए अब बात करते हैं सिंबल वाले बटन के बारे में। तो इस बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने डॉक्यूमेंट में जो है सिंबल इंसर्ट करा सकते हो। आपको पता होगा कि कीबोर्ड में ढेर सारे सिंबल नहीं दिए हुए होते हैं, तो अगर आपको उन जितने कीबोर्ड में सिंबल दिए हैं उनसे कई ज़्यादा सिंबल की ज़रूरत है जो उसमें नहीं दिख रहे हैं, तो आप यहाँ से डायरेक्ट आकर के इंसर्ट करा सकते हो। जैसे कॉपीराइट हुआ या फिर जो है ट्रेडमार्क हुआ, ये सारी चीज़ें जो है आपको कीबोर्ड में नहीं मिलेंगी। ठीक है, या ये वाला ये सब सिंबल हुआ। तो अगर आप ज़्यादा सिंबल इस्तेमाल करना चाहते हो तो मोर सिंबल पे भी क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखोगे ढेर सारे सिंबल आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आप जो है इनमें से जो भी सिंबल इस्तेमाल करते हो करना चाहते हो बस उस पर क्लिक करिए और इंसर्ट करा लीजिए। देखिए यहाँ पर इंसर्ट हो गया है, बस सिंबल पे क्लिक करिए वो इंसर्ट हो जाएगा इस तरीके से। और आप देखोगे रिसेंटली यूज़ में ये सिंबल भी आ रहे हैं। और अगर आपको कोई सिंबल की बार बार ज़रूरत पड़ती है, यानी बार बार मान लीजिए आपको कॉपीराइट की आपको बार बार कॉपीराइट सिंबल की बार बार ज़रूरत पड़ती है, तो आप इसका शॉर्टकट बना सकते हो। बस उस सिंबल को सेलेक्ट करिए जिसकी आपको बार बार ज़रूरत पड़ती है। इसके बाद शॉर्टकट की पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर जो है आपको नई शॉर्टकट की बनानी है तो हम यहाँ पर कंट्रोल के साथ एक्स शॉर्टकट की बना लेते हैं और इसको जो है असाइन कर देते हैं। अब जो है हम इसको क्लोज़ करते हैं और यहाँ पर आने के बाद मैं कंट्रोल के साथ एक्स दबाऊंगा तो देखोगे यहाँ पर जो है कॉपीराइट ऑटोमेटिक जो है बनता चला जा रहा है सिर्फ कंट्रोल के साथ एक्स दबाने में। अगर जो है आप इसे जो शॉर्टकट की यहाँ पर ऐड किए हो उसे हटाना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करिए, ये शॉर्टकट की को क्लिक करिए और यहाँ से जो है रिमूव कर दीजिए और यहाँ से क्लोज़ कर दीजिए। तो इस तरीके से आप शॉर्टकट भी सिंबल का बना सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हमने पूरा इंसर्ट टैब को एक एक बटन को जो है आराम से बहुत ही आसान तरीके से पूरा कंप्लीट सीख लिया है। अगर आप जो है यहाँ तक वीडियो देखते देखते आ गए हो तो आपको सारी जानकारी इंसर्ट टैब के बारे में हो चुकी होगी और सभी को इस्तेमाल करना आपको आ चुका होगा। ये वीडियो थोड़ा लंबा तो हो गया है लेकिन जानकारी मैंने पूरी डिटेल में आप सभी को बताई है, इसीलिए ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया है। लेकिन कोई बात नहीं, अगर आप ये वीडियो सिर्फ एक ही वीडियो को देख लेते हो तो ms word में जो इंसर्ट टैब है और जो अलग अलग फॉर्मेट टैब हुआ, डिज़ाइन टैब हुआ, लेआउट टैब हुआ, वो सारे टैब खुलते हैं, उन सभी के बारे में आपको डिटेल में जो है जानकारी पता हो चुकी होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।